5। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? तो उम्मीद है बहुत बहुत अच्छे होंगे यार। और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Decode NEET पर। और मैं हूं shubham nandwana, आपका फिजिक्स एजुकेटर। और मैं आ गया हूं आप सभी के समक्ष, प्रस्तुत हो गया हूं। और मैं लेकर आया हूं एक नया बैच, एक नई सीरीज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं बच्चों, जिसका नाम है अचीवर बैच। अचीवर बैच में क्या होगा सर? अचीवर बैच बच्चों उन स्टूडेंट्स के लिए है जो neet 2022 और 23 को टारगेट कर रहे हैं। हेलो हेलो शिवांजलि, बहुत बहुत स्वागत है बच्चे आपका क्लास में, बहुत बहुत welcome है। और आप पहले यहाँ पर स्टूडेंट हो अचीवर बैच की पहली क्लास के ही पहले स्टूडेंट जिन्होंने पहला कमेंट किया है, तो बहुत बहुत स्वागत है बेटा आपका। तो मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ कि अचीवर बैच में हम क्या करने वाले हैं, किन स्टूडेंट्स को इस बैच से, इस सीरीज से फायदा होगा, कौन कौन से बच्चों को ये लेक्चर्स देखने चाहिए ताकि उनकी स्टडी और इम्प्रूव हो सके और फिजिक्स में वो और शानदार तरीके से मार्क्स लेकर के आ सके। तो जैसा मैं बता रहा था बच्चों, ये 2022 और 2023 के लिए जो बच्चे अटेम्प्ट करने जा रहे हैं NEET. Hello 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 Triman Kaur, welcome बच्चे। सदाफ अंसारी, हेलो हेलो, सभी को बहुत बहुत स्वागत है यार। जो बच्चे आए हैं यहाँ पर इस क्लास में, सभी का बहुत बहुत welcome है बच्चों। आप सभी पहले स्टूडेंट हो इस बैच के, तो इसीलिए आप सभी का तो स्पेशली welcome है यार। बहुत अच्छा लगा आप सब लोग आए, ज्वाइन किया। तो इस बैच में बच्चे हम लोग 11th और 12th complete यहाँ पर पढ़ाई करेंगे, सारे चैप्टर, सारे टॉपिक्स कॉन्सेप्चुअली कवर करेंगे। साथ ही साथ हम हमारा जो एग्जाम है नीट, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखेंगे कि किस तरह से क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं। हर एंगल से हर टॉपिक को कवर करने की कोशिश की जाएगी ताकि कुछ भी चीज छूटे नहीं। We have got ample amount of time. अगर 22 की भी बात करें तो हमारे पास काफी समय है जिसमें हम ये सारी चीजें कवर कर सकते हैं। हुजैफ, हेलो हेलो बेटा, हेलो, बहुत बहुत स्वागत है। मैं यासर हुजैफ, ठीक है, किसी का नाम गलत प्रोनाउंस कर दूं तो कोई बुरा नहीं मानेगा प्लीज, ठीक है, क्योंकि अभी धीरे धीरे आप लोगों के नाम देखूंगा तो मुझे आदत हो जाएगी, सबके नाम याद हो जाएंगे कुछ ही समय में, तो फिर कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है बच्चा। तो यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, किस तरह से प्लान करेंगे, ये सारी चीजें मैं ऑलरेडी पिछले एक वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर आपको जल्दी से ब्रीफली थोड़ी और इंफॉर्मेशन दे देता हूँ। हम क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पर स्टार्टिंग में हम बेसिक टॉपिक उठा रहे हैं, यानी कि जैसे मैथमेटिकल टूल, जिसमें बेसिक मैथमेटिक्स हम डिस्कस करेंगे, थोड़ा बहुत ट्रिग्नोमेट्री, कुछ बेसिक चीजें, और उसके अलावा जो मेन टॉपिक होता है जो कि डिफरेंशिएशन है और इंटीग्रेशन है, क्योंकि जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है बच्चों, mathematics is the language of physics, तो ये सभी बच्चों के लिए बहुत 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 ज्यादा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। देखो बच्चे, ड्रॉपर वाले स्टूडेंट भी देख सकते हैं ना यार, ड्रॉपर वालों को तो 11th 12th दोनों ही लगेगा, तो वो तो ऑब्वियसली देख सकते हैं, उसमें तो कोई इशू वाली बात ही नहीं है। ठीक है बच्चे, तो मैं आपको बता रहा हूँ, आप मेरी बात सुन लें जरा सी ध्यान से, तो आपको सब पता चल जाएगा कि क्या क्या होने वाला है यहाँ पर। ठीक है बेटा, तो यहाँ पर सारे टॉपिक्स होंगे 11th और 12th के। स्टार्ट हम करेंगे बेसिक मैथमेटिक्स से, वेक्टर से, unit and dimension, errors, measurement. तो ये सारी चीजें करेंगे जो 11th और 12th दोनों के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट होती है, महत्वपूर्ण होती है, जरूरी होती है। तो ये सारी चीजें हम कर लेंगे बच्चे। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद बच्चों 11th और 12th की सेपरेट क्लासेस हम कर देंगे, एक क्लास 11th का, एक क्लास 12th का। तो डेली आपको दो क्लासेस मिलेंगी, यानी कि पैरेलली 11th और 12th चलेगा। तो 11th वाले बच्चे 11th का बैच ज्वाइन करें, यानी कि 11th की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। जो 12th में है वो 11th और 12th दोनों की कर सकते हैं, और जो ड्रॉपर हैं वो भी दोनों क्लासेस अटेंड कर पाएंगे। और आपका दोनों का 11th plus 12th का पूरा सिलेबस कंप्लीट किया जाएगा। This is what is going to happen in this achiever batch बच्चों। ठीक है, तो क्या क्या बोल रहे हैं बच्चे, सर आप होल सिलेबस लेने वाले हैं क्या फिजिक्स का? बिल्कुल मैं लेने वाला हूँ फिजिक्स का पूरा syllabus. Teacher such that in interview we mention you after cracking NEET. और बिल्कुल बच्चे, बिल्कुल मैं ये तो नहीं कह सकता कि आप मुझे मेंशन करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन ये डेफिनेटली कह सकता हूं कि आप नीट क्रैक कर लेंगे। फिजिक्स में आपकी कोई टेंशन नहीं रहेगी, कोई फिक्र नहीं रहेगी। देखो अगर किसी बच्चों को, हाँ उमेश्वरी भी आ गई है, उमेश्वरी से आप पूछ सकते हैं, उमेश्वरी मेरा दूसरा बैच भी ज्वाइन करती है। तो अगर आपको कोई भी शंका है, कोई भी डाउट है कि यार सर कैसा पढ़ाते हैं, क्या माहौल रहता है, किस तरह से इनका पढ़ाने का तरीका है, तो मेरे बच्चे आप क्या कर सकते हैं, sambhav सीरीज मेरी ऑलरेडी चल रही है, उसके 40+ लेक्चर्स ऑलरेडी हो चुके हैं, हर लेक्चर 1 घंटे से ज्यादा समय का है। तो आप उनमें से कोई सा भी एक लेक्चर जो भी टॉपिक में आप कंफर्टेबल हो उठा करके देख लें और देखें कि यार सर का मेथोडोलॉजी कैसा है पढ़ाने का। क्योंकि वो क्रैश कोर्स है, फिर भी आपको फील होगा कि किस तरह से मैं कॉन्सेप्चुअली सारी चीजें वहां पर बता रहा हूं। और यहाँ तो बेटा बेसिक से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। तो जिस बच्चे को कुछ भी नहीं आता है ना, कुछ भी नहीं आता है, वो भी अगर फॉलो करेगा तो वो अपने आप में इंप्रूवमेंट देखेगा, अगर वो पूरा डेडिकेशन के साथ ऑनेस्टली फॉलो करेगा। ठीक है मेरा बच्चा, तो स्टार्ट करते हैं यार आज का लेक्चर। बहुत आराम आराम से चलेंगे, पहला ही लेक्चर है, एकदम चिल रहना है आपको। भारत भी आ गए हैं, भारत बहुत बहुत स्वागत है आपका। एकदम रिलैक्स रहो, आराम से देखो, कोई चीज नहीं समझ में आएगी आप चैट में मुझे बता दो, मैं उसको दोबारा से एड्रेस कर लूंगा। अपने पास समय है, अपने पास टाइम है। बेसिक मैथमेटिक्स का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। Thank you thank you thank you Huzaif, बहुत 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 शुक्रिया तुम्हारा इस बात के लिए। आपका ये जो कॉम्प्लीमेंट है मैं बिल्कुल इसको सर आंखों पे रखता हूँ और पूरी कोशिश मेरी रहेगी कि आपको let down बिल्कुल नहीं करूंगा, है ना। sambhav सीरीज में भी बच्चे कम थे, स्टिल मैं पूरा सीरीज को फॉलो कर रहा हूँ। मैं ऑलमोस्ट आधे से ज्यादा सिलेबस वहां करा चुका हूँ एक महीने से भी कम समय में। तो यहाँ पर ऑब्वियसली हमारे पास टाइम है, तो डेफिनेटली यहाँ पूरा सिलेबस आपको मिलेगा।
चलो चलो स्टार्ट करते हैं यार। कुछ बेसिक बेसिक चीजों से स्टार्ट करेंगे, आराम से सुनना है, चिल होकर के सुनना है। कुछ चीजें इसमें ध्यान रखने वाली है, याद रखने वाली है, बहुत ज्यादा कंसेप्चुअल चीजें यहाँ पर नहीं आएंगी, लेकिन डिफरेंशिएशन में बहुत मजा आएगा आपको। जैसे ही हम डिफरेंशिएशन पर पहुंचेंगे तुम्हें अलग तरीके से चमकेगा, एकदम माहौल बन जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। और जो बच्चे यार मुझे पहली बार देख रहे हैं उनको मैं अपना छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दूं। मेरा नाम है shubham nandwana और पिछले 6 सालों से भी ज्यादा समय से यार मैं नीट और जेईई के बच्चों को फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ। पिछले कुछ सालों से मैं कोटा के ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स में पढ़ा रहा था और रिसेंटली मैं यहाँ पर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हुआ हूँ। अनअकैडमी मैंने ज्वाइन किया है और आपके प्यारा चैनल Decode NEET पर मैं आ गया हूँ। उम्मीद है यहाँ बहुत सारे बच्चे जुड़ेंगे और उनको मेरे एक्सपीरियंस से और जो भी मेरा नॉलेज है उससे कुछ ना कुछ जरूर बेनिफिट होगा। अब बच्चों थोड़ी सी मैं अनअकैडमी के बारे में यहाँ पर बात कर लेता हूँ आपसे, मुझे 5 मिनट आप दीजिए और उसके बाद हम लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे। तो बच्चों अनअकैडमी आपके लिए ब्रांडेड नोट्स लेकर के आया। नोट्स की इंपॉर्टेंस हम सभी जानते हैं यार, अगर लास्ट मिनट रिवीजन की बात करें या आपको टॉपिक्स के बीच नेविगेट करना है तो नोट्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। नोट्स आपकी पूरी स्टडी का एक ब्लूप्रिंट होते हैं, पूरी प्रिपरेशन का एक ब्लूप्रिंट होते हैं। तो अनअकैडमी आपके लिए क्यूरेटेड नोट्स लाया है बच्चों। और ये नोट्स कब मिलेंगे सर हमें? ये मिलेंगे बेटा अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं अनअकैडमी का तो ये आपको होम डिलीवर कर दिए जाएंगे, यानी प्रिंटेड फॉर्म में मिलेंगे। अपने को अलग से प्रिंट कराने का कोई लफड़ा नहीं है, ये आपको पूरी तरीके से प्रिंटेड मॉड्यूल शीट के फॉर्म में मिलेंगे। अच्छा, जो बच्चे प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं उन्हें भी ये एक्सेसिबल रहेंगे, लेकिन ये एक्सेस वो कर सकते हैं through the app only, hard copy यहाँ पर नहीं मिल पाएगा बच्चों। और ये जो आइकॉनिक के लिए ये डोर स्टेप डिलीवरी वाला ऑफर है, ये सिर्फ 12, 18 और 24 मंथ का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ही ये वैलिड रहेगा। इसके अलावा प्लस सब्सक्रिप्शन में बच्चों आपको क्या मिलता है, देखिए यूट्यूब पर काफी सारे बच्चे फुल कंसंट्रेशन के साथ नहीं पढ़ पाते हैं, तो अनअकैडमी का जो प्लेटफॉर्म है, जो ऐप है, वो सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के लिए डेडिकेटेड है। यहाँ पर आपको अपने इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलता है, इंटरेक्टिव क्लासेस होती हैं, डेली टेस्ट, क्विजेस सब कुछ होता है, स्ट्रक्चर्ड कोर्स फॉलो किया जाता है, आपको लेक्चर्स के PDF मिल जाते हैं। और ये सब आपको मिलता है कितने पैसे में? ये मिलता है आपको बेटा 50,400। This is the price of this plus subscription. 2 साल का ये प्राइस है। आप EMI भी यहाँ पर पे कर सकते हैं, मंथली इंस्टॉलमेंट्स में आप पैसा दे सकते हैं, पे कर सकते हैं। और ये वाला जो कोड है बेटे, ये जो मेरा नाम है SNB sir, this is my name as well, और ये कोड है, रेफरल कोड है, ये लगाने पर 10% डिस्काउंट आपको जो भी एग्जिस्टिंग ऑफर चल रहे होंगे वहां पर डेफिनेटली मिल जाएगा। इसके बाद बच्चों आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की बात करें यहाँ तो आइकॉनिक एक लेवल अप हो जाता है, यानी कि यहाँ पर कुछ और एक्स्ट्रा होता है। प्लस के सारे बेनिफिट, सारे फीचर्स तो यहाँ मिलते ही हैं, लेकिन आइकॉनिक में एडिशनल दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, काफी सारी चीजें, लेकिन दो इंपॉर्टेंट चीजों पर ध्यान दिलाना चाहूंगा। One is personal guidance and another is test analysis. देखिए काफी बच्चे ऐसे होते हैं जो मेहनत करने के लिए तैयार रहते हैं, पूरे जी जान से लगे रहते हैं, लेकिन उनका प्रॉब्लम ये होता है उनका प्रॉब्लम ये होता है कि कोई उन्हें गाइड कर दे, कोई बता दे कि कैसे कैसे करना है, सर काम तो सारा मैं कर लूंगा। तो उन बच्चों के लिए आइकॉनिक प्लान है, क्योंकि यहाँ आपको पर्सनल मेंटोर, अपने पर्सनल कोच और गाइड मिलते हैं जो आपको पूरी तरीके से बताते हैं कि आपने किस डायरेक्शन में अपनी प्रिपरेशन को लेके जाना है। आईना welcome बच्चे, welcome. और यहाँ पर आपका स्टडी प्लान किया जाता है, पूरा स्टडी मटेरियल मैंने बता दिया है। और next important thing, test analysis. तो बच्चों टेस्ट एनालिसिस किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। टेस्ट हम देते हैं कि चेक करते हैं हम कि यार हमने जो पढ़ा है उसको हमने किस तरह से यूटिलाइज किया, और टेस्ट का एनालिसिस आपको बताता है कि कहाँ आप में कमी रह गई है, यानी कि किन टॉपिक्स में आप वीक हैं, किन टॉपिक्स में स्ट्रांग हैं, कहाँ पर ज्यादा टाइम कंज्यूम हो रहा है, कहाँ एवरेज टाइम से हम ज्यादा टाइम ले रहे हैं, कहाँ हम टाइम सेव कर सकते हैं। तो पूरा डिजिटल एनालिसिस आपको मिलता है और उसके बेसिस पर आप इंप्रूवमेंट कर सकते हो। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की प्राइस की बात कर लें यार, तो ये 90,000 का पड़ता है अगेन फॉर 2 इयर्स। और इसमें बच्चे आप अगेन EMI options avail कर सकते हैं और ये सर का नाम तो आप इस्तेमाल कर ही सकते हैं 10% डिस्काउंट के लिए ऑलवेज, ठीक है बेटा। और इसमें अभी ऑफर चल रहा है कि अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो यार 12 या 24 महीने का, तो आपको 2-2 महीने का एक्स्ट्रा यहाँ पर सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। अब ये सारी बातें हो गई किस चीज के लिए, ये सारी बातें हो गई भैया पेड सब्सक्रिप्शन के लिए। आप देखो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट बैचेस हैं, जिस भी एग्जाम को आप टारगेट कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग, और एक ही सब्सक्रिप्शन से आप मल्टीपल बैचेस ज्वाइन कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि एक सब्सक्रिप्शन ले लिया तो एक ही बैच ज्वाइन कर सकते हो। शिवानी जी बहुत बहुत स्वागत है, गुड इवनिंग बच्चे। अब इसके अलावा यार ये सब पेड सब्सक्रिप्शन हो गया, अनअकैडमी बहुत सारी चीजें आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट भी लाता है। बहुत से बच्चे सब्सक्रिप्शन अफोर्ड नहीं कर सकते, I can understand that, क्योंकि मेरी जो सिचुएशन हुआ करती थी जब मैं पढ़ता था तो मैं भी शायद नहीं कर पाता। लेकिन स्कॉलरशिप ऐसी चीज है जिससे जो टैलेंटेड बच्चे होते हैं वो भी ऊपर आ सकते हैं और उन्हें भी सब्सक्रिप्शन लेने का मौका मिल सकता है। तो अनअकैडमी आपके लिए लाता है यार स्कॉलरशिप टेस्ट की अपॉर्चुनिटी, इसे कहते हैं neet ug कॉम्बैट। ये हर संडे को होता है 11 बजे और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको सिर्फ मेरा नाम लिखना है, ये कोड लगाना है SNB sir, और आप इसे लॉक कर पाएंगे, अनलॉक कर पाएंगे। I mean lock ये रहेगा, अनलॉक हो जाएगा, तो आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट देने को मिलेगा, कोई चार्ज नहीं है। और इसमें आप 100% स्कॉलरशिप जीत सकते हैं फॉर 1 ईयर सब्सक्रिप्शन। उसके अलावा सब्सिक्वेंटली जैसी रैंक आती है उस हिसाब से आपको थोड़ी कम भी स्कॉलरशिप मिल सकती है। गुड इवनिंग बच्चे, गुड इवनिंग सुनील, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। आ जाओ बच्चे, बस लेक्चर स्टार्ट होने जा रहा है कुछ ही क्षणों में, कुछ ही समय में। सिलेबस बेटा फुल सिलेबस होगा और इसकी ज्यादा जानकारी आपको चाहिए तो आप अनअकैडमी की ऐप पर या आप अनअकैडमी की वेबसाइट पर जा सकते हैं, वहां पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। और आप इस एग्जाम को ऐसे ना देखें कि स्कॉलरशिप टेस्ट है, आप तो ऐसा देखो यार कि हम अपनी प्रिपरेशन को चेक करना चाहते हैं, एक मॉक टेस्ट यहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देने को मिल रहा है, आप तो उस तरीके से दो, एडिशनल बेनिफिट तो आपको स्कॉलरशिप के फॉर्म में मिल ही जाएगा।
इससे भी बड़ा एक और स्कॉलरशिप टेस्ट होने जा रहा है which is called prodigy scholarship test. ये 14 और 15 अगस्त को होगा मेरा बच्चा, और इसमें हर कैटेगरी में ये एग्जाम होगा। आप देख सकते हैं इसका शेड्यूल आ चुका है, तो आप जाकर के इसके लिए रजिस्टर करा लें। ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं है। और यहाँ पर जो टॉप 2 स्टूडेंट्स होंगे उनका फर्स्ट ईयर का कॉलेज फी अनअकैडमी स्पॉन्सर करेगा, जो कि 5 लाख रुपए तक हो सकता है बच्चों। और इसके अलावा भी बहुत सारे बेहतरीन प्राइजेस हैं। डेली एक लकी विनर आईपैड जीत सकता है, क्योंकि यहाँ पर 14 15 अगस्त को जो एग्जाम होगा उसके अलावा भी डेली कुछ ना कुछ टेस्ट चलेंगे, तो वो भी आप यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे तो शायद हो सकता है कि आप ही आईपैड जीत जाएं। और ये लास्ट ईयर के प्रोडिजीज हैं, ये वो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने प्रोडिजी में पार्टिसिपेट किया और टॉप रैंक हासिल करी और अपने अपने रेस्पेक्टिव कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इन्होंने उसी की तर्ज पर बहुत शानदार स्कोर किया। तो इससे एक चीज और हमें पता लगती है बच्चे कि जो लेवल रहेगा आपके प्रोडिजी के टेस्ट का वही आपके रेस्पेक्टिव कॉम्पिटिटिव एग्जाम यानी कि नीट या जेई को टच करेगा, यानी कि बहुत अच्छी प्रैक्टिस आपको मिलेगी। तो आप प्रैक्टिस के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर दें। प्रशांत जी गुड इवनिंग बच्चे, बहुत बहुत स्वागत है प्रशांत जी आपका भी। और ये एक लास्ट बात और मैं आपको बताना चाहूंगा, ये है बग्स बाउंटी। ये क्या होता है सर, ये बग्स बाउंटी क्या होता है? देखिए बच्चों, आप अनअकैडमी का कंटेंट देख रहे हैं, जैसे आप अभी ये वीडियो देख रहे हैं, प्रशांत जी है हमारे साथ, उजैफ हैं, शिवानी है, बहुत सारे बच्चे हैं, तो ये सब आप वीडियो देख रहे हैं। तो अगर आपको किसी भी वीडियो में लगता है कि कोई इनअप्रोप्रिएट कंटेंट है या फिर कोई चीज कॉन्सेप्चुअली गलत बता दी गई है और उसे एड्रेस भी नहीं किया गया उसी लेक्चर में या अगले लेक्चर में, तो आप क्या कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म है, वो फॉर्म भर दें, उसमें डिटेल डाल दें, आपका फॉर्म रिव्यू होगा और फिर आपको सारी डिटेल अगर सही पाई जाती है तो आपको प्राइजेस जीतने का मौका है। यानी कि इससे क्या हो रहा है, आपकी एक्टिव लर्निंग को रिवॉर्ड कर रहा है अनअकैडमी, साथ ही साथ अल्टीमेटली अनअकैडमी का जो कंटेंट है उसकी क्वालिटी इंप्रूव हो रही है, जो कि अल्टीमेटली आपको ही बेनिफिशियल रहेगा। तो ये बहुत इनोवेटिव चीज है अनअकैडमी की तरफ से and I really appreciate that, और I hope आप लोगों को भी ये चीज बहुत सही लगी होगी। चलो बच्चों, तो अब आ जाते हैं हमारे टॉपिक पर। हमको डिस्कशन करना है यार बेसिक मैथमेटिक्स का। सारे बच्चे आ जाओ, कुर्सी की पेटी बांध लो, आराम से बैठो, कोई टेंशन लेने का नहीं है। एक चीज ध्यान रख लो, मेरी क्लास में टेंशन का काम नहीं होता, टेंशन तुम्हें नहीं लेनी है। तुम्हारी जो भी टेंशन होगी मुझे बता दो, मैं हैंडल करूंगा, आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है। रिलैक्स होकर के बैठना है और क्लास को देखना है। जहां समझ में नहीं आएगा वहां पिंग कर देना है कि सर ये चीज नहीं समझ में आई, ये चीज नहीं समझ में आई, तो सर जो है आपको दूसरे तरीके से बता देंगे। क्योंकि देखिए टीचर क्या होता है ना, टीचर एक मदारी की तरह है, है ना। मदारी देखा है ना आपने, अब तो तमाशा वमाशा होता नहीं है बड़े बड़े शहरों में, लेकिन छोटे शहरों में आपको देखने को मिल जाता है। तो वहां पर क्या होता है बच्चों, वहां पर क्या होता है कि जो मदारी आता है वो जैसी जनता होती है उसी तरह का तमाशा दिखाता है। इसका मतलब ये है कि भैया सर के पास सारे आइटम अवेलेबल है, अगर किसी बच्चे को एक तरीके से नहीं समझ में आता है तो सर दूसरे तरीके से भी समझा सकते हैं। क्लियर है बात? चलो बहुत बढ़िया। तो चलो बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले फंक्शंस की। भाई मैथ्स देखो, मैं आपको एक चीज समझा देता हूँ।
बेसिक मैथमेटिक्स में ना बहुत सारी कॉन्सेप्चुअल चीजें हम फील नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम इन सबको रिलेट करेंगे हमारे फिजिक्स के कॉन्सेप्ट से, तो थोड़ा बहुत फीलिंग आ पाएगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर मैथमेटिक्स में पढ़ने के लिए, आकांक्षा गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। तो यहाँ पर मैथमेटिक्स में पढ़ने के लिए अपार चीजें हैं, अनंत चीजें हैं, भरमार लगी हुई है। लेकिन हमको क्या चाहिए, हम इस पूरे लेक्चर सीरीज से जो बेसिक मैथमेटिक्स के 2 या 3 जितने भी लेक्चर होंगे उससे हम क्या अचीव करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि मैथ्स में थोड़ा सा हम कंफर्टेबल हो जाए, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाए और कुछ जो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं ना उसमें हम फ्लुएंट हो जाएं, ताकि हमारे जो क्वेश्चन है ना नीट के या हमारे जो फिजिक्स के क्वेश्चन है वो कहीं अटके नहीं, हमको डर ना लगे, हम घबराएं नहीं और हम जल्दी से वो सारे क्वेश्चंस को पार करके आगे बढ़ सके, वरना हमारा पूरा सब्जेक्ट जो है फिजिक्स खराब हो जाता है। तो चलो बच्चों स्टार्ट करेंगे। फंक्शंस क्या होते हैं यार, फंक्शंस क्या होते हैं, है ना। फंक्शन ये वो वाले नहीं, शादी ब्याह वाले फंक्शन की बात नहीं हो रही कि बर्थडे है चाचा जी के लौंडे का, वो वाला फंक्शन नहीं है भैया। फंक्शन का मतलब ये है, फंक्शन आपको रिलेशन बताता है बिटवीन टू डिफरेंट क्वांटिटीज। दो डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटीज के बीच में जो रिलेशन बताए वही फंक्शन है। सिंपल भाषा में देखिए, मेरा तरीका यह है कि मैं आपको टेक्निकली भी चीजें बताऊंगा, जो बुकिश लैंग्वेज होती है वो भी बताऊंगा, लेकिन बच्चे बुक में से पढ़ सकते हैं, फिर सर आपका क्या काम है? तो सर का ये काम है कि सर आपको इजी करके बताएंगे, सिंपल करके बताएंगे, ताकि हर चीज आपके दिमाग में एकदम अच्छे तरीके से फिट हो जाए। आकाश चौरसिया जी, बहुत बहुत स्वागत है आकाश जी आपका। आओ तो फंक्शन देखो, अब देखो यहाँ पर टेक्निकली लिखा हुआ है, अपन इसको सिंपल कर देंगे। यहाँ क्या बोलते हैं भैया, बोल रहे हैं function is a rule of relationship between two variables in which one is assumed to be dependent and other is assumed to be independent variable. देखो क्या कहा जा रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि भैया फंक्शन क्या है, फंक्शन रिलेशनशिप बताता है दो डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल्स के बीच में। क्या? दो डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल्स के बीच में। वेरिएबल क्या होते हैं सर? भैया वेरिएबल वो होते हैं जिनकी वैल्यू चेंज हो सकती है, जिनकी वैल्यू चेंज हो सकती है। हाँ आकाश जी, 11th का और 12th दोनों यहाँ पर चलेगा और कुछ वीक में 11th और 12th के दोनों क्लासेस अलग अलग हो जाएंगी। 11th की एक क्लास होगी, 12th की अलग से क्लास होगी। इस विषय में लेक्चर के लास्ट में मैं और डिटेल में आप सबको एक्सप्लेन कर दूंगा, कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। ठीक है बच्चे, तो जैसा मैं फंक्शन के बारे में बता रहा था कि यार आपको रिलेशन बताता है दो वेरिएबल के बीच में, जैसे सिंपल तरीके से समझो, जैसे मान लो मेरे दो वेरिएबल क्या हो गए, ये जो लिखा हुआ है इसको भूल जाओ, मैं जो बोल रहा हूँ उधर फोकस करो। जब मैं बोलूंगा तो मेरी तरफ देखना है आपको, मेरी बात पर फोकस करना है, लिखा हुआ भूल जाओ। ये लिखा हुआ इसलिए है बच्चों क्योंकि ये पीडीएफ, ये नोट्स आपको मैं दे दूंगा ताकि आप कभी भी रिवाइज करना चाहें तो कर सके। ठीक है, इसलिए सारी चीजें लिखी होती हैं। ठीक है, चलो अब मेरी बात सुनो। मैं कह रहा हूं यहाँ पर जो एग्जाम्पल लिखा हुआ है उसको आप समझो। आप लोग इंटरेस्ट समझते हो, इंटरेस्ट ब्याज जिसको कहा जाता है, इंटरेस्ट वो वाला इंटरेस्ट नहीं, है ना, वो वाला इंटरेस्ट नहीं कि मुझे तुम में इंटरेस्ट है भैया, वो वाला नहीं। इंटरेस्ट यानी कि ब्याज। जैसे हम क्या करते हैं, बैंक में पैसा डिपॉजिट करते, तो बैंक में मान लीजिए आपने पैसा डिपॉजिट किया तो बैंक वहां पर रखने के लिए आपको पैसा देता है, वो आपको क्या देता है, इंटरेस्ट देता है, ब्याज देता है। अब मान लीजिए कि ब्याज का जो रेट है यानी इंटरेस्ट का जो रेट है let's say वो 5% है। तो ऐसे तो अभी मंदी के दौर में 5% नहीं मिल रहा है, बट let's say कि 5% है, यानी कि आपने अगर 100 रुपए बैंक में रखे तो एक साल में उसका इंटरेस्ट कितना बनेगा, 5 रुपया। सिंपल है, सिंपल है। 100 रखा 5 बनेगा, 200 रखा 10 बनेगा, 300 रखा 15 बनेगा, ऐसा है। यानी कि अब यहाँ रिलेशन बन गया, यहाँ रिलेशन बन गया किसके बीच में, हमारा जो प्रिंसिपल अमाउंट था यानी कि जो हमारा अमाउंट था और इंटरेस्ट उसके बीच में, है ना। जैसे जैसे हमने इंटरेस्ट बढ़ाया वैसे वैसे, जैसे जैसे हमने पैसा बढ़ाया वैसे वैसे इंटरेस्ट बढ़ रहा है, अमाउंट बढ़ाया इंटरेस्ट बढ़ रहा है, तो ये रिलेशन है। तो ये यही कह रहा है, interest paid on cash investment depends on the length of the time investment is held. ठीक है, देखो समझो इस बात को, मैंने एक साल रखा, एमबीबीएस डॉक्टर स्वागत है आपका, तो मैंने जैसे 100 रुपए मैंने एक साल रखे 5 रुपए मिले, अगर 2 साल रख दिए तो 10 मिलेंगे, 3 साल रख दिए तो 15, यानी कि जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा वैसे वैसे हमारा इंटरेस्ट अमाउंट भी बढ़ेगा। ठीक है, तो ये अब किसके बीच में रिलेशन हो गया, टाइम और इंटरेस्ट के बीच में। ऐसे ही मैं प्रिंसिपल अमाउंट बढ़ाऊं, 100 की जगह 200, 300, तो प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट के बीच में रिलेशन आ गया। तो इस तरह से हमें जो क्वांटिटीज वेरिएबल्स के बीच में जो रिलेशन मिलते हैं ना बच्चे, उसको फंक्शन कहते हैं, जिसके थ्रू मिलते हैं। अब यहाँ देखो मैंने लिखा है y is equal to f of x, इसको कैसे पढ़ते हैं, f of x, क्या बोलते हैं, f of x, यानी मैं बोल सकता हूं यहाँ पर y is a function, y is a function of x। मेरा बच्चा क्या हो गया ये, y is a function of x, यानी कि y जो है वो किसका फंक्शन है, x का फंक्शन है। ठीक है, अब इसमें क्या है, एक डिपेंडेंट है और एक इंडिपेंडेंट है, यानी कि ये जो आपका x है ना, ये इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल इसे कहा जाता है मेरा बच्चा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। और ये जो y है ना, ये डिपेंडेंट है। कैसे है सर, कैसे है, देखो समझो, मान लो बेटा x क्या है मेरा, x यहाँ पर क्या है, x time है, तो मैं टाइम को बढ़ाऊंगा तो उसी रेशियो में मेरा जो y है, y interest है, तो इंटरेस्ट अमाउंट बढ़ेगा। तो यानी कि x को मैं चेंज कर रहा हूं, उसी की वजह से, उसी के हिसाब से मुझे जो डिपेंडेंट वेरिएबल है y, वो चेंज होता हुआ मिलेगा, क्योंकि वो किस पर डिपेंड कर रहा है, x पर, क्योंकि y is a function of x। तो थोड़ा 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 फील आ रहा होगा, हाँ कि ना बेटा? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। ठीक है भैया, टेक्निकल ज्यादा नहीं जाना, मैं सिर्फ फील दिला रहा हूं आपको ताकि मैथ्स में हम कंफर्टेबल हो जाएं। कोई आपसे नहीं पूछेगा नीट के एग्जाम में कि बताओ फंक्शन क्या होता है, डेफिनेशन बताओ, समझ रहे हो ना मेरी बात? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो ये देखो, अब यहाँ पर देखो, समझो समझो सर, क्या कोई इंडिपेंडेंट मान सकते हैं क्या? नहीं, मान नहीं सकते, फंक्शन देख करके हम बता सकते हैं, है ना, फंक्शन देख करके हम बता सकते हैं। जैसे अभी कुछ एग्जांपल लूंगा, एब्सोल्युटली क्लियर हो जाएगी सारी चीज, ठीक है बच्चे। ये देखो, ये f जो है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? फंक्शन, ठीक है। अब मान लो कि फंक्शन आपका एक ब्लैक बॉक्स है, है ना। फंक्शन क्या है मेरा बच्चा? ब्लैक बॉक्स की तरह से। अब फंक्शन में मैंने इनपुट डाला, इनपुट मेरा क्या है? इनपुट मेरा क्या है? ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। जैसे यहाँ पर फंक्शन है, अब फंक्शन क्या बता रहा है मुझे? रिलेशन बता रहा है किसके बीच में? इंटरेस्ट और टाइम के बीच में। तो अगर इसने मुझे ऐसे कह दिया कि interest is directly proportional to time, ठीक है। अब मैंने यहाँ इनपुट में क्या डाला? टाइम डाला। जैसे मैंने यहाँ एक साल डाला, एक साल डाला, तो मुझे यहाँ पर आउटपुट में क्या मिलेगा? इंटरेस्ट मिलेगा। कितना मिल गया साहब? मान लो यहाँ पर 5 रुपया मिल गया। अब मैंने यहाँ टाइम डबल कर दिया, 2 इयर्स कर दिया, तो ये भी डबल हो जाएगा क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो 10 हो गया ये 5 की जगह। समझ में आ रही है बात? तो फंक्शन एक ब्लैक बॉक्स की तरह है, एक प्रोसेसिंग सिस्टम की तरह है, जिसमें आपने इनपुट यानी इंडिपेंडेंट वेरिएबल डाला और आपको डिपेंडेंट वेरिएबल यानी कि आउटपुट मिल गया, ठीक है। अच्छा, अब इसमें दो आइटम और होते हैं जिसे कहा जाता है डोमेन एंड रेंज। क्या बोलते हैं मेरा बच्चा? डोमेन एंड रेंज, ठीक है। देखो घबराना नहीं है, है ना। हमारे पड़ोसी मुल्क के प्रधानमंत्री क्या बोलते हैं? घबराना नहीं है, तो हमने भी घबराना नहीं है। मैथमेटिकल टर्म्स देख के मैं फिर से बता रहा हूँ, नीट में आपसे नहीं पूछेगा कि डोमेन क्या होता है, रेंज क्या होता है। I am repeating my self बच्चा कि मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा कंफर्टेबल कराना चाहता हूँ मैथ्स में, तो थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ, फीलिंग दिला रहा हूँ, थोड़ा सा हमको अच्छा लगने लगे। जब तक हम डिफ्रेंसिएशन तक पहुंचे तब तक हमें कॉन्फिडेंस आ जाए, क्योंकि मेन काम यहाँ पर सीखना है डिफ्रेंसिएशन, और डिफ्रेंसिएशन आपके हर चैप्टर में फिजिक्स के में आता ही रहेगा, आता ही रहेगा। तो डिफ्रेंसिएशन से बचने की कोशिश किसी भी बालक को या बालिका को नहीं करनी है। समस्त छात्र छात्राओं को डिफ्रेंसिएशन पे कमांड हासिल करनी है, और कैसे होगी सर करवाएंगे, चिंता मत करो। चलो अब देखो दो आइटम है यहाँ पर, क्या है? Domain and range. तो उसके बारे में क्या लिखा हुआ है भैया? बोल रहे हैं all possible values of independent variable x are called domain function and all possible values of independent variable y are called range of the function. देखो इसका क्या मतलब हो गया, इसका क्या मतलब हो गया। बहुत बच्चे, बहुत अच्छी बात है ये, आप कश्मीर से हैं, वहाँ की खूबसूरत वादियां यार, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया जगह है। कभी आएंगे, बिल्कुल आएंगे, लॉकडाउन वगैरह जैसे ही इसमें ढिलाई बरती जाएगी तो बिल्कुल वहां पर जरूर आएंगे। तो देखो बच्चों, अब डोमेन और रेंज में आपको सिंपल तरीके से समझा देता हूँ, है ना, सिंपल तरीके से समझा देता हूँ। जैसे अगर मैंने लिखा y is equal to sin x, ठीक है, साइनोसॉइडल फंक्शन इसको कहेंगे, क्या कहेंगे? Sinusoidal function. Sin x आपने सुना होगा ना, ट्रिग्नोमेट्रिक वेरिएबल फंक्शंस होते हैं, ठीक है। तो इसका जो ग्राफ होता है ना बच्चे, साइन का ग्राफ वो कैसा बनता है, साइन फंक्शन का ग्राफ कैसा बनता है?
ये कितने पार्ट में खत्म होगा? अरे बेटा यार तुम पढ़ो तो सही, खत्म हो जाएगा सब, चिंता मत करो। 2 से 3 पार्ट में खत्म कर देंगे। आज थोड़ा सा फर्स्ट लेक्चर है तो थोड़ा आराम आराम से अपन बढ़िया फीलिंग ले लेके पढ़ रहे हैं, है ना। मेन चीजें दो मेन आइटम दो हैं अपने पास, डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन। तो ये दोनों आइटम डिटेल में करेंगे। तुम इस बात की चिंता मत करो कि यार इस बेसिक मैथमेटिक्स में कितना टाइम जा रहा है, जाने दो, जाने दो, जितना भी टाइम जा रहा है जाने दो, कोई दिक्कत नहीं है। ये सारा आपको पे ऑफ करेगा भैया आगे फिजिक्स में। आप खुद ही मतलब है ना याद करोगे कि यार अच्छा हुआ मैंने टाइम दिया इस चीज को, है ना। चलो, तो y is equal to sin x के बारे में मैं बात कर रहा था, किसी को नहीं भी पता है क्या होता है कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखो इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार का बनता है, ये एक पीरियोडिक फंक्शन होता है बेटा, ये ऐसा इसका ग्राफ बनता है, है ना, ऐसा इसका ग्राफ बनता है। ये y है, y which is sin x, ये, और इसका ये वैल्यू होता है 1 और इधर वैल्यू होता है -1, ये -1, और इधर ये माइनस इनफाइनाइट तक जाता है, इधर प्लस इनफाइनाइट तक जाता है। अब देखो, अब देखो, अब देखो, दो चीजें हैं भैया, एक तो है रेंज। आपको अगर साइन फंक्शन का कोई आइडिया नहीं है भूल जाओ, आप तो सिर्फ रेंज पकड़ो यहाँ से। रेंज का मतलब ये है कि जो हमारा इंडिपेंडेंट, जो डिपेंडेंट वेरिएबल है y, उसकी क्या क्या वैल्यू आ सकती है। तो देखो यार साइन फंक्शन की बात करें तो y की कहां से कहां तक वैल्यू है, -1 to 1, है ना। ना 1 से ये ज्यादा हो सकता है ना -1 से कम हो सकता है। तो ये इसका क्या हो गया, रेंज हो गया, रेंज हो गया। भाई रेंज समझते हैं ना यार, तुमने सुना होगा, अब तुम तो पबजी वगैरह भी खेलते होंगे, उसमें आती होगी ना कि इस गन की रेंज इतनी है, यानी कि ये वहां से वहीं तक जा सकता है बस, इससे ज्यादा औकात नहीं इसकी। तो इसकी रेंज है -1 to 1। और इसी तरह से दूसरा होता है डोमेन। डोमेन का मतलब क्या होता है कि भैया जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है उसकी रेंज कहां तक है, यानी कि उसकी वैल्यू क्या क्या हो सकती है। तो यहाँ x की वैल्यू देखो, x की वैल्यू 1 पर भी वैल्यू मिलेगा, 2 पर भी मिलेगा, 3 पर, अप टू इनफाइनाइट तक कुछ ना कुछ मिलेगा। और ऐसे माइनस इनफाइनाइट तक ये ग्राफ फॉलो होगा, यानी कि इसकी domain minus infinite to plus infinite सारी वैल्यूज हो गई। चमकता है, चमकता है, बोलो भैया डोमेन रेंज क्लियर है, है ना। यानी कि सिंपल भाषा में डोमेन हो गया कि इनपुट में क्या क्या दे सकते हो और रेंज हो गया आउटपुट में क्या क्या मिल सकता है, है ना, उस इनपुट के कॉरेस्पॉन्डिंग। क्लियर है मेरा बच्चा? बहुत बढ़िया यार, बोलते रहा करो, बोलते रहा करो ना, बताते रहा करो सर को, कोई दिक्कत हो तो बता दिया करो, समझ में आए तो भी बता दिया करो, है ना। जो भी तुमको अच्छे सिंबल्स लगते हैं ना, इमोजीज लगते हैं, थम्सअप लगता है, दिल लगता है, जो मर्जी जो बना दो, बट सर को पता चलता रहे। चलो बहुत बढ़िया। अब देखो यार यहाँ से थोड़ा सा और फील लेते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है फंक्शन, यहाँ पर f is a function of x, इसको पढ़ते हैं हम क्या, f of x, f of x और f of x। Great great बच्चों, thank you, thank you so much. यह है f of x, यानी f is a function of x। X का फंक्शन क्यों है? क्योंकि यहाँ पर देखो आप फंक्शन में इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या है, x है। अब ये कह रहा है कि f of 0 का वैल्यू बताओ, f of 0 यानी कि मुझे x को किससे रिप्लेस करना है बच्चे, 0 से। तो यहाँ पर क्या लिख दूंगा, 0, तो 0 का स्क्वायर 0, 0 प्लस 3 क्या आ गया, 3।
बहुत सही है सर, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब f of 1 क्या है, यानी कि x की जगह पर क्या आएगा, 1 आएगा। ग्रेट ग्रेट ग्रेट, है ना। तो जल्दी जल्दी से इसको देख लेते हैं। तो 1 स्क्वायर 1 और 1 प्लस 3 4। अब क्या कह रहा है, ये बोल रहा है f of x square, f of x square, इसका मतलब समझो मेरा बच्चा, यानी कि x को किससे रिप्लेस करेंगे मेरे बेटे, x square से कर देंगे। यानी कि x square तो था ही, x की जगह x square और उसका भी स्क्वायर, तो x power 4 plus 3, ये चमकता है, बोलो हाँ कि ना। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अगला है f of x plus 1। F of x plus 1 बोले तो यानी कि अब ये फंक्शन x को किससे रिप्लेस कर देगा, x plus 1 से, यानी x plus 1 का होल स्क्वायर प्लस 3, है ना। इसको ओपन करके सॉल्व कर सकते हैं। ग्रेट ग्रेट ग्रेट, शाबाश। फिर बोल रहा है f of f of 1। अब इसका मतलब समझो, अब यहाँ पर x की जगह पर क्या आ गया, f of 1, और f of 1 कितना था मेरे बच्चे, 4, यानी कि मैं इसको f of 4 बोल सकता हूँ, यानी कि x को रिप्लेस कर सकता हूँ 4 से, तो ये 16 प्लस 3 19। बताओ बेटा इसमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या? ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे बेटा, ऐसे नीट के क्वेश्चन नहीं आएंगे। ये जस्ट हम थोड़ा सा सेंस जो है ग्रेस्प करना चाहते हैं कि भैया फंक्शन का क्या हिसाब किताब चलता है, ठीक है, बहुत सही। अब आगे चलिए, अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं ट्रिगोनोमेट्री की, यानी कि त्रिकोणमिति की, ठीक है। देखो यार, मैं आपको बता दूं कि ट्रिग्नोमेट्री अपने आप में एक पूरी ब्रांच है मैथमेटिक्स की, पूरी ब्रांच है, समझ रहे हो। जैसे मैथमेटिक्स अपने फिजिक्स में क्या होता है, मैकेनिक्स होता है अलग से, ठीक है, ऐसे ही मैथ्स में एक पूरा कैलकुलस है, एक पूरा ट्रिग्नोमेट्री है, समझ रहे हो ना। उसी तरीके से यहाँ पर बहुत सारी चीजें हैं ट्रिग्नोमेट्री में डिस्कस करने की। लेकिन अपन क्या करेंगे बेटा, अपन तो भैया आराम से कुछ छोटी मोटी चीजें देखेंगे जो हमारे रेगुलर यूज में आएंगी, है ना, रेगुलर यूज में जो आएंगी वो देखेंगे बस, ठीक है। चलो आगे बढ़े, देखें भैया क्या होता है इसमें। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं एंगल, और एंगल का जो रिलेशन होता है कि भैया एंगल की यूनिट क्या क्या होते हैं, डिग्री और रेडियन, ये दो होते हैं। चलो अब थोड़ा सा यहाँ पर फील लेना है, थोड़ा सा यहाँ पर फील लेना। आपको मैं एक सिंपल सा फॉर्मूला बताता हूँ, angle is equal to arc upon radius, ये फॉर्मूला होता है। इसका क्या मतलब हुआ सर, इसका क्या मतलब हुआ, देखो मेरे बच्चे यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, ये जो है ACB, इसने यहाँ सेंटर पर कितना एंगल क्रिएट किया है बेटा, थीटा एंगल क्रिएट किया है। कितना एंगल क्रिएट किया है, थीटा एंगल क्रिएट किया है, बहुत सही। और इसका आर्क लेंथ क्या है, ये वाला पूरा आर्क लेंथ है इसका, ये वाला पूरा आर्क लेंथ है, और ये रेडियस है, चमकता है। ये तीन चीजों के बारे में बात हो रही है, arc length, radius and the angle, ठीक है मेरा बच्चा। तो ये एंगल थीटा जो है ना, ये कैसे आएगा, आर्क लेंथ यानी कि ये जो AB, ये जो आर्क लेंथ है डिवाइडेड बाय रेडियस are, रेडियस are, ठीक है, रेडियस are. अच्छा, अगर आपको थोड़ा सा भी अगर आइडिया है ज्योमेट्री का तो हमें पता है कि भैया पूरा सरकमफेरेंस कितना होता है, 2 पाई आर का होता है। आर से डिवाइड कर दिए तो ये क्या बच गया, 2 पाई रेडियन। यानी कि हम एक चीज जानते हैं कि सर्कल में अगर पूरा घूम जाए तो कितना एंगल बनता है, 2 पाई रेडियन एंगल बनता है। और हमें ये पता होना चाहिए बच्चे that pi radian is equal to 180 degree. ये सभी को मैं समझ रहा हूं पता होगा, नहीं भी पता होगा तो सर ने बता दिया है ना। तो 1 रेडियन is equal to क्या हो गया मेरे बेटे, 180 अपॉन पाई डिग्री। और इसी तरह से अगर 1 डिग्री की बात करें बेटे तो पाई अपॉन 180 रेडियन। बोलो बोलो, चमकता है, सिंपल है, सिंपल है, सिंपल है, हलवा है एकदम लड्डू, कुछ नहीं टेंशन। ये ध्यान रखना है अपने को, ये ध्यान रखना है, ठीक है मेरे बेटे, ये ध्यान रखेंगे अपन कि 1 radian is equal to 180 upon pi और 1 degree is equal to pi upon 180। यानी कि अगर आपको किसी भी एंगल को रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करना है तो 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई होगा, और अगर डिग्री से रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करना है तो पाई अपॉन 180 से। समझ में आ गई बात, समझ में आ गई बात, बहुत सही, ठीक है। तो ये एंगल कन्वर्जन का फॉर्मूला हो गया, रिलेशन हो गया, ये हमने ध्यान रखना है। आप तो ये ध्यान रखो यार, pi radian is equal to 180 degree, बाकी तो ऊपर नीचे तो आप कर ही लोगे यार, है ना मेरे बच्चे। बहुत से, बहुत से। ये देखो यहाँ पर कुछ एंगल्स हैं, इनकी वैल्यूज दी हुई है रेडियन में। देखो 30 डिग्री है, 30 डिग्री है। अब मैं इसको क्या करना चाहता हूँ, रेडियन में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई करूंगा, तो ये कितना हो गया 6, तो ये pi by 6, 6 times cancel हो गया, सिंपल है। इसी तरह से देखो यहाँ पर ये पाई बाय 4 है, मान लो पाई बाय 4 रेडियन है, मैं इसे कन्वर्ट करना चाह रहा हूँ डिग्री में, तो मैं क्या करूंगा, pi by 4 into 180 upon pi. आप देख लो यार, पाई आ रहा है ना ऊपर, तो नीचे पाई आना चाहिए, यानी 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई करना है, खत्म बात। तो ये आ गया मेरा 45 डिग्री, समझ रहे हो ना। तो ये स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं, ये मैंने लिखी हुई है, आप इनको क्या करना खुद से कन्वर्ट करके देख लेना, थोड़ा सा फीलिंग आ जाएगा, कॉन्फिडेंस आ जाएगा और मजा आ जाएगा, ठीक है। और कुछ वैल्यू तो आपको बिल्कुल याद होनी चाहिए, मतलब खटाखट, जैसे कोई बोले 30 degree pi by 6, 60 degree pi by 3, 45 pi by 4, ये तो मतलब टिप्स पे होनी चाहिए अपने, है ना। बिल्कुल बिल्कुल, ये वाली है ना पाई बाय 2 90 हो गया है ना, पाई is equal to 180 हो गया, 2 पाई is equal to 360 हो गया, एज सिंपल एज that. बहुत सिंपल हिसाब किताब, इसमें मुझे नहीं लगता किसी को भी समस्या होगी, अगर है तो मेरे बच्चे बता देंगे, बता देंगे, बता देंगे, एकदम बता देंगे सर को, ठीक है, ओके। अब एंगल के मेजरमेंट की थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि यार एंगल को जो है मेजर किस तरह से किया जाएगा, how we are going to measure the angles, ठीक है। तो देखो यहाँ पर एक पॉजिटिव एंगल होता है, एक नेगेटिव। कैसे होता है, देखो हम एंगल मानते हैं किसी ना किसी रेफरेंस से हमेशा, ठीक है। तो ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस हमारा हो गया रेफरेंस। रेफरेंस बोले तो जहां एंगल जीरो है। देखिए एंगल क्या होता है, दो ये देखिए मुझे इस लाइन का एंगल देखना है कि ये कितना एंगल बना रही है, ठीक है, किसके रेफरेंस में, ये एक्स एक्सिस के रेफरेंस में, तो एंटी क्लॉकवाइज में जाऊंगा। देखिए दो डायरेक्शन होती है ना बच्चे, एक तो ये वाली होती है एंटी क्लॉकवाइज और एक ऐसा होता है क्लॉकवाइज, जैसा आपका क्लॉक घूमता है बेटा, घड़ी जैसे घूमता है घड़ियाल, वो हो गया क्लॉकवाइज, और उसका अपोजिट क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज। बोलो हो गया कि नहीं हो गया बेटा? शाबाश शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो ये पॉजिटिव मेजर होगा अगर एंटी क्लॉकवाइज जाएंगे, ठीक है। और अगर मैं क्लॉकवाइज चला गया, क्लॉकवाइज चला गया, ये देखो इधर क्लॉकवाइज चला गया ना, नीचे से मैंने मेजर किया, तो ये नेगेटिव एंगल कहलाता है, नेगेटिव एंगल कहलाता है, ठीक है, इसको नेगेटिव में काउंट करते हैं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। इसका आगे अभी एक प्रैक्टिकल यूज आएगा, वहां और बढ़िया से फीलिंग आ जाएगी। समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, बहुत से। अब देखो यार, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, there are 6 basic trigonometric function. जैसे साइन एक्स की बात करी थी अपन ने, किसकी बात करी थी, साइन एक्स की बात करी थी। उसी तरह से बेटा यहाँ पर 6 ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं। कितने होते हैं मेरे बच्चे? 6 होते हैं, ठीक है। ये सब मुझे नाम लिख करके बताओ, जिस जिसको याद है नाम लिख करके बताओ। ऑफ ऑल 6 ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस नाम लिख करके बताएंगे बच्चे, सारे बच्चे जिस जिसको याद है, है ना। एक्टिव पार्टिसिपेशन होना चाहिए बेटा जी, एकदम मजा आना चाहिए तुम्हें भी मुझे भी, है ना। मैं तो पढ़ा ही रहा हूँ पूरे एनर्जी पूरे जोश से, और तुम भी मुझे बताओ कि यार सर हम भी यहाँ पर हैं, हम भी आपके साथ लगे हुए हैं और अंत तक डटे रहेंगे, एग्जाम को फोड़ कर ही मानेंगे। तो बच्चों बच्चों यहाँ पर लिख दो, सारे नाम लिख दो जो जो तुम्हें याद है, है ना। ग्रेट ग्रेट ग्रेट, सभी बच्चे लिखो यार, ऐसा नहीं कि कोई एक लिख रहा है तो दूसरे बच्चे ना लिखेंगे, सब लिखो सब लिखो सब लिखो। चलो अब देखो यार, मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पर ये एंगल हो गया थीटा, ठीक है बच्चे। Great great great, Shivam, Sadaf, बहुत बढ़िया यार, बहुत सही बहुत सही, शाबाश बच्चों, बहुत अच्छे यार, बहुत अच्छे बच्चे हैं सभी, बहुत अच्छे बच्चे हैं, बहुत मजा आया। देखो यहाँ x coordinate हो गया, ये y coordinate हो गया, ये अपना ओरिजिन हो गया 0, 0। अब मान लो ये जो पॉइंट है, let's say this is x, y, ठीक है। कोऑर्डिनेट सिस्टम तो समझते हैं ना मेरे बच्चे अपन, यानी कि यहां से यहां तक ये हो गया आपका x, और यहां मैं वर्टिकल में कितना गया, मैं गया y, तो मैं x, y पर पहुंच गया, ठीक है मेरे बच्चे। और ये एंगल हो गया थीटा यहाँ पर, ठीक हो जाती है बात, बहुत सही बहुत सही बहुत सही। सभी बच्चों ने, शिवानी, त्रिमन कौर और सदफ, बहुत बढ़िया है, thank you so much है, तुमने मेरी बात मानी और बिल्कुल जवाब दिया, बहुत सही जवाब। ये देखो बेटा, अब यहाँ पर जो है ये बन जाता है हमारा राइट एंगल ट्राइंगल, ये बन जाता है हमारा राइट एंगल ट्राइंगल, ये ठीक है। राइट एंगल ट्राइंगल यानी कि जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का होगा, that is called right angle triangle. ये थीटा हो गया। अब इस एंगल के कॉरेस्पॉन्डिंग, इस थीटा के corresponding this would be the base. ये क्या होगा बच्चे, इसको कहा जाएगा बेस, हिंदी में बोलते हैं आधार, जो बच्चे हिंदी समझते हैं उनके लिए हिंदी में आधार है ना। और ये हो जाता है हमारा बेस इंग्लिश में, और ये होता है परपेंडिकुलर।
परपेंडिकुलर यानी कि लंब जिसको बोलते हैं, यानी कि जो परपेंडिकुलर हो है, गैंग्स ऑफ वासेपुर देखे हो। और ये हो जाता है हाइपोटेनस, HYP करके शॉर्ट में लिख देता हूं मैं, this is hypotenuse. ये वाला जो सबसे बड़ा वाला जो साइड है ना इस ट्रायंगल का, that is called hypotenuse, ठीक है मेरा बच्चा। बेस, परपेंडिकुलर और सबसे बड़ा वाला हाइपोटेनस, ठीक है। अच्छा, अगर सर ने ये वाला एंगल ले लिया थीटा तो ये वाला बेस हो जाएगा बच्चे और ये वाला परपेंडिकुलर हो जाएगा, हाइपोटेनस सेम रहेगा क्योंकि सबसे बड़ी तो एक ही साइड है तीनों में से, है ना। चलो बहुत सही, बहुत सही। अब देखो हमारे पास कौन कौन से फंक्शन होते हैं। साइन थीटा होता है, ठीक है, साइन होता है, कॉस थीटा होता है, टेन थीटा होता है, ठीक है। और साइन का काउंटर पार्ट क्या होता है, कॉसेक, ठीक है। कॉस का क्या होता है, सेक, ठीक है, ये होता है, ठीक है। ग्रेट ग्रेट बच्चों, ठीक है। और यहाँ पर टेन का क्या होता है काउंटर पार्ट, कॉट होता है ना, कॉट होता है, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। अब देखो यार यहाँ पर ध्यान से समझना, ध्यान से समझना क्या क्या होगा, क्या क्या होगा अपन देख लेंगे, आराम से समझ लेंगे और अपने को एक सेकंड में सारी बात समझ में आ जाएगी। देखो यहाँ पर एक फॉर्मूला आप ध्यान रखो, एक फॉर्मूला आप ध्यान रखो, हिंदी वाले बच्चों के लिए होता है लाल बटे कक्का, बटे मतलब बाई, ठीक है। और एल से क्या है, लम, लम यानी परपेंडिकुलर, ए से क्या है, आधार यानी कि बेस, एल से क्या है परपेंडिकुलर, के क्या हो गया कर्ण, कर्ण यानी कि हाइपोटेनस, हाइपोटेनियस, और ये ए आधार यानी कि बेस। तो ये तो हिंदी वाले बच्चों के लिए, इंग्लिश वाले बच्चों के लिए है ना। ये क्या बता दिया सर आपने, ये क्या बता दिया। देखो ये है साइन के लिए, ये है कॉस के लिए, ये है टेन के लिए। अब देखना ध्यान से, साइन थीटा होता है perpendicular upon hypotenuse, cos theta होता है आपका base upon hypotenuse, tan theta होता है आपका परपेंडिकुलर अपॉन बेस। बोलो बच्चे, बोलो बच्चे, क्लियर है ये बात, क्लियर है? यहां से इधर क्लियर से नहीं दिख रहा ना आपको, हो गया परपेंडिकुलर बेस परपेंडिकुलर, और ये हाइपोटेनस हाइपोटेनस बेस, ये है। बताओ बताओ बताओ, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी बता देंगे बच्चे। बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। तो ये हो गया भैया, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे देखो परपेंडिकुलर क्या था अपना यहाँ पर, इस थीटा के लिए, इस थीटा के लिए परपेंडिकुलर था y, और हाइपोटेनस क्या था यहाँ पर, ये हाइपोटेनस, ये हाइपोटेनस, इसको मैं बोल देता हूँ फिलहाल h, ठीक है। ये हाइपोटेनस आ गया यहाँ पर h, ठीक है। Under root x square plus y square आएगा, वो मैं आपको आगे आने वाले लेक्चर में बताऊंगा कि उसका वैल्यू कैसे कैलकुलेट किया जाता है। फिलहाल आप ये पकड़ो। कॉसेक थीटा की बात हो रही है भैया। अब मैंने क्या कहा कि ये इसका क्या होता है, काउंटर पार्ट होता है, यानी कि 1 upon sine theta is cosec theta, यानी कि ये h upon P हो गया। सेक थीटा क्या हो गया, 1 upon cos theta is sec theta, यानी कि ये हो गया h upon b, hypotenuse upon base. Cot theta क्या होता है, 1 अपॉन टेन थीटा, 1 अपॉन टेन थीटा, यानी कि ये हो गया बी अपॉन पी। ठीक है बेटा, ये रिलेशन आपने ध्यान रखने हैं, है ना, कि साइन थीटा का रेसिप्रोकल कॉसेक हो गया है, कॉसेक जो है कॉसेक का रेसिप्रोकल साइन हो गया, सेक का रेसिप्रोकल कॉस हो गया और कॉट का रेसिप्रोकल टेन हो गया। ठीक है मेरे बच्चे, और साथ ही साथ अब यहाँ पर देखो यार, इस साइन को देखो और इस कॉस को देखो। अगर मैं यहाँ पर sine theta divided by cos theta कर देता हूं मेरा बच्चा, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा, हाइपोटेनस हाइपोटेनस कैंसिल, ये क्या आ जाएगा P by B, और P by B किस में आता है, टेन थीटा में आता है, टेन थीटा में आता है, यानी कि sine theta upon cos theta क्या होता है, टेन थीटा होता है। बताओ माहौल बना के नहीं बना, बना के नहीं बना मेरा बच्चा, बताओ बताओ बताओ। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है, बिल्कुल बेसिक है, बिल्कुल बेसिक से चल रहे हैं अपन यार, बिल्कुल जीरो से शुरू कर रहे हैं, जीरो से शुरुआत हो रही है। इसके नोट्स आपको मिल जाएंगे, आपको रिवाइज करना है तो आप नोट्स जरूर मिल जाएंगे, आपको पीडीएफ मिल जाएगा बच्चों। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में हमारा जो चैनल है, आपका अपना जो चैनल है बच्चों, ये हमारा नहीं है, आप ही का चैनल है, आप ही के लिए है। तो Decode NEET का चैनल है, यहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप उसमें बना हुआ है, लिंक में जाओ, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, वहां पर आपको मैं पीडीएफ जरूर दे दूंगा ना, जैसे ही आपका चैप्टर खत्म होगा पीडीएफ आपको मिल जाया करेगी। ठीक है, great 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 great, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चमक गया ना सबको? जिसको नहीं चमका बता दे सर को, सर फिर से बताएंगे, सर ने बताया ना, सर अलग तरीके से भी बता सकते हैं। बहुत बढ़िया, चलो ये बात हो गई खत्म। अब देखो यार, कुछ स्टैंडर्ड एंगल्स की वैल्यू हम निकालना चाह रहे हैं। क्या? कुछ स्टैंडर्ड एंगल्स की वैल्यू, जैसे अब यहाँ देखना क्या क्या बात कर रहा हूं मैं, 0 डिग्री, 30 डिग्री, 37, 45, 53, 60, 90। आप देखो यहाँ पर सीक्वेंस में क्या है, एंगल्स बढ़ रहे हैं, और ये वैल्यूज आपको याद रखनी है भैया इन सब की। जिसको नहीं याद है क्या करेंगे वो बच्चे घर पे जाएं, है ना, यहाँ पर पेपर में ये पूरी लिस्ट बनाए, ये पूरी लिस्ट बनाए और बार बार बनाए, बार बार बनाए। अब सर इतना सारा कैसे याद करेंगे? अरे कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल है, आपको सिर्फ यहाँ पर 6 वैल्यू याद रखनी है और कुछ भी याद नहीं रखना है ना। अभी सर बताएंगे ट्रिक कैसे याद करना है, कैसे याद करना है, कैसे याद रखना है, तुरंत पता लग जाएगा, तुरंत पता लग जाएगा। देखना आप, देखो यहाँ पर क्या करें, आप लिख दिया 0 degree, 30 degree, 37 degree, 45 degree, 53 degree, 3 degree, 60 degree, 90 degree, ठीक है। और एक बात और मैं बता दूं, जो बच्चे चाहते हैं कि उनका फिजिक्स का बेस स्ट्रांग हो, आगे जाकर के फिजिक्स में बहुत एक्सेल करें, क्योंकि बच्चों नीट के एग्जाम में ना आपका जो क्वालिफिकेशन है ना, जो 500 से 550 के बीच में बच्चे अटकते हैं ना, वो फिजिक्स की वजह से ही अटकते हैं। वो 600, 620, 650 वहां तक क्यों नहीं पहुंच पाते हैं? Because of physics. Most of the student, सारे नहीं, कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ the students को फिजिक्स में प्रॉब्लम होता है। तो अगर आप चाहते हो कि यार वो स्थिति अपने साथ नहीं आए 22 में या 23 में, तो आपको फिजिक्स का बेस स्ट्रॉन्ग करना होगा। और मैं कुछ चीजें आपको बताता रहूंगा, रिकमेंड करता रहूंगा, कुछ एडवाइसेस दूंगा, आप प्लीज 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 उनको फॉलो कीजिएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी मेरे बच्चे, ठीक है। चलो देखो 0 डिग्री है, अब यहाँ पर मैं क्या ले ले रहा हूँ, साइन।
अब बस साइन थीटा की वैल्यू आपको पता करनी है ना, ये किसकी वैल्यूज है यहाँ पर, ये थीटा की वैल्यूज है। थीटा is equal to 0 रहेगा तो साइन थीटा क्या होगा, 0 होगा। थीटा 30 होगा तो साइन थीटा क्या होगा, 1/2 होगा। थीटा 37 होगा तो कितना होगा, 3/5 होगा। 45 होगा तो 1/√2 होगा। 53 होगा तो 4/5 होगा। 60 होगा तो √3/2 होगा और 90 होगा तो 1। बस ये याद रखनी है आपको वैल्यू। और आप देखें इंक्रीजिंग ऑर्डर में क्या है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। अब चलो अब बात करते हैं कॉस थीटा की। अब साइन में क्या होता है ना यार, मैंने आपको साइन का ग्राफ भी बताया था, अगर आप थोड़ा सा ग्राफ पढ़ना जानते हैं तो समझ सकते हैं कि यहाँ पर साइन थीटा जो है वो एंगल के साथ साथ में इंक्रीज होता है, जैसे जैसे एंगल बढ़ेगा साइन का वैल्यू भी इंक्रीज होगा। तो यहाँ पर देखो 0 एंगल था 0, और देखो 1/2 3/5 वैल्यू इंक्रीज हो रही है कि नहीं हो रही, हो रही है कि नहीं हो रही, हो रही है सर, हो रही है। अब क्या करना है, यहाँ से पूंछ पकड़ो इसकी और घुमा दो साले को, पूंछ पकड़ के घुमा दो इसको, है ना, घुमा दो, उल्टा लिख दो सब। जैसे यहाँ 90 पे 1 था तो यहाँ 0 पे 1 आ जाएगा। फिर इधर क्या था, √3/2, तो ये √3/2 आ गया। फिर क्या था यहाँ पर, ये 4/5 था तो इधर 4/5 आ गया। फिर इधर ये 1/√2 था। फिर इधर से पीछे चल रहे हैं हम रिवर्स में, ये 3/5 आ गया। फिर इधर क्या था, 1/2 था सेकंड लास्ट में, इधर लास्ट में 0 था तो इधर वाले में 0। समझ में आई बात, समझ में आई बात मेरे बच्चे, हैं? बहुत बढ़िया, समझ में आ रही ना बात। बस ये याद रखना है, ये याद रखना है साइन थीटा वाला, साइन थीटा वाली लाइन याद रखनी है। कॉस में उल्टी घुमा देंगे लाइन को, कॉस में उल्टी घुमा देंगे लाइन को, कॉस में एंगल बढ़ता है वैल्यू घटती है, एंगल बढ़ता है वैल्यू घटती है, उल्टा घुमा दिए इसको, उल्टा घुमा दिए बस। अब टेन थीटा, यार टेन थीटा तो हम जानते ही है मेरे बच्चे, है ना, क्या होता है sine theta upon cos theta, अभी देखे थे, tan theta is sine theta upon cos theta. तो टेन थीटा के लिए क्या करना है, ये रहा साइन और ये रहा कॉस, डिवाइड कर दो, डिवाइड कर दो। 0/1 क्या होता है, 0 होता है साहब, 0 होता है साहब। और ये 1/2 डिवाइडेड बाय 1 बाय √3/2, तो 2 2 कैंसिल, ये क्या बच गया 1/√3 बच गया, 1/√3। इन दोनों को डिवाइड किए 5 कैंसिल, 3/4, इन दोनों को डिवाइड किए 1 1 आ गया यहाँ पर, बहुत बढ़िया। इन दोनों को डिवाइड किए 4/3 आ गया, बहुत सही है। ये डिवाइड किए √3 आ गया, 1/0, इसको इनफाइनाइट बोलते हैं। बताओ कोई तकलीफ, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं होगी, नहीं होगी। बहुत सही, बहुत सही। तो यहाँ पर एक बात आप देखें कि 45 डिग्री पर साइन और कॉस दोनों का वैल्यू सेम होता है, और इस पर tan 45 क्या आ जाता है, 1 आ जाता है। देखो आप सारी वैल्यू मैच कर लो, सेम है, सेम है, सेम है। सर ने बता दिया कैसे निकालना है। अब ये टेबल आप घर जाके 2-3 बार बना लो, कहानी खत्म हो गई है, कहानी खत्म हो गई है। और जैसे जैसे मैं कुछ और चीजें आपको पढ़ाऊंगा बच्चे, तो आपको क्या होगा, इन वैल्यूज को याद रखना और आसान हो जाएगा, और आसान हो जाएगा। ठीक है मेरा बच्चे, ग्रेट ग्रेट ग्रेट, बहुत सही। अब मैं आपको यहाँ पर है ना अभी आगे और पढ़ा रहा हूँ, थोड़ी देर चिंता मत करो, लेकिन मैं आपको एक यहाँ पर असाइनमेंट दे रहा हूँ।
असाइनमेंट है आपका। असाइनमेंट क्या है? असाइनमेंट है कि आपको ग्राफ जो है वो ड्रॉ करने हैं। क्या करने हैं बच्चे? ग्राफ ड्रॉ करने हैं। आप अगर कोई नोटबुक बना रहे हैं जिसमें आप ये नोट्स वगैरह लिख रहे हैं, जैसे भी कर रहे हैं, और अगर नहीं भी कर रहे हैं तो आप क्या करो, एक पेपर में आपको ग्राफ बनाने हैं। किसके? ये जो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस हैं, साइन, कॉस और टेन, इन तीनों के, है ना। बाकी तीनों के नहीं भी बनाओगे तो चलेगा, लेकिन जिसको बनाने हैं वो बना सकता है। अच्छा सर कैसे बनाएंगे, आपने सिखाया तो है नहीं बनाएंगे। देखो कुछ नहीं करना है आपको, आपको देख करके बनाने हैं। क्या करना है? देख करके बनाने हैं। देख करके आपको क्या करने हैं, यहाँ पर ग्राफ बनाने हैं बच्चों, किसके? साइन के, कॉस का और टेन का, इन तीनों के ग्राफ बनाने हैं देख करके। उससे क्या फायदा होगा सर? उससे फायदा होगा, उससे आपको थोड़ा सा फीलिंग आएगा, आइडिया लगेगा कि किस तरह से यहाँ पर जो है वैल्यूज वेरी करती हैं। और मैं आपको जो हमारा बेसिक मैथमेटिक्स का एक दो लेक्चर के बाद जो लास्ट लेक्चर होगा उसमें मैं ग्राफ भी सिखाऊंगा। मैं आपको बताऊंगा कि ग्राफ कैसे पढ़ा जाता है, है ना, how to read graphs, क्योंकि ग्राफ फिजिक्स का बहुत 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 इंपॉर्टेंट पार्ट है। बहुत सारे नीट के क्वेश्चन, आप कोई से भी साल का पेपर उठा लो, कम से भी कम 3 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो ग्राफ देख करके बना दोगे, और काफी सारे क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जिसमें ग्राफ से रिलेटेड कुछ ना कुछ चीज होगी। तो ग्राफ पढ़ते कैसे हैं, ग्राफ बनाए कैसे जाते हैं, शेप्स कैसे डिफाइन होती है, कैसे हम डिसाइड करते हैं कि कौन सा शेप ग्राफ बनेगा, ये सब आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो सब चीजें आगे काम आएगी। तो मैं कह रहा हूं मेरी बातों पर भरोसा करो, ट्रस्ट करो, और जो कहता हूं वो मानो, आपको रिजल्ट जरूर मिलेगी। देखो यार, मैं आपको एक चीज बताऊं बच्चों कि यहाँ पर जो है ना, अपन टाइम पास करने नहीं आए, अपन पढ़ाने आए हैं, और जो बच्चे पढ़ने आए हैं उनको डेफिनेटली डेफिनेटली बहुत जबरदस्त कंटेंट मिलने वाला है। यूट्यूब पर क्या है, मैंने खुद भी ऑब्जर्व किया है कि मतलब बहुत अच्छे अच्छे फैकल्टीज अवेलेबल है ना, बहुत शानदार टीचर्स पढ़ा रहे हैं, लेकिन काफी सारा जो कंटेंट है ना वो इतना वर्दी नहीं है, है ना। बहुत सारी इधर उधर की चीजें ज्यादा हो रही है और कंटेंट कम है। तो यहाँ पर प्योर कंटेंट आपको मिलेगा, है ना। हंसी मजाक मस्ती मजाक वो ड्यूरिंग the lecture जो होता है वो रेगुलर हो जाता है, वो तो नेचुरल होता है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारा फोकस कुछ और है। मेन प्रायोरिटी हमारी रहेगी हमारी स्टडी, हमारे कॉन्सेप्ट, हमारा कंटेंट, हमारी पढ़ाई, ठीक है। तो उस पर फोकस रहेगा बच्चे, ठीक है। चलो अब देखो यार, अब देखो, अब मेरी बात सुनना और समझना ध्यान से। यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि भैया 0, 30, 37, 45, 53, 60, 90, यहाँ तक का हिसाब आपने बता दिया सर कि यहाँ तक के एंगल कैसे निकलेंगे। लेकिन अगर 90 डिग्री से ज्यादा के एंगल आ गए तो क्या होगा, तो कैसे निकालेंगे भाई यहाँ तक की तो सर हमने वैल्यू याद कर ली, आगे क्या किया जाएगा। तो आगे का मैं सिस्टम बताता हूँ, आगे का सिस्टम बताता हूँ। Rules for finding trigonometric ratios of angles greater than 90 degree. यानी कि अगर किसी ने बोल दिया कि साइन 120 कितना होता है ये बता दो फटाफट से, साइन 120 कितना होता है ये बता दो फटाफट से, तो कैसे बताया जाएगा उस बारे में हम डिस्कस करेंगे। अच्छा बच्चों, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान देना है और चीजें आपको कॉम्प्लिकेटेड दिखेंगी, दिखेंगी, लेकिन सर आपको बिल्कुल सिंपल करके बता देंगे। तो have patience, थोड़ी सी देर में 10 मिनट में सारी कहानी क्लियर हो जाएगी, सब चमक जाएगा। बहुत बढ़िया। चलो अब कैसे है, अब इसमें क्या है, हमको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होते हैं। फर्स्ट स्टेप क्या है कि identify the quadrant in which angle lies, है ना। अब ये क्वाड्रेंट वाली क्या स्कीम है सर? देखो क्वाड्रेंट का मतलब होता है चतुर्थांश, यानी कि 1 क्वार्टर, किसी भी चीज का 1/4 हिस्सा। तो मैंने क्या कर दिया भैया, टोटल एंगल कितना होता है हमारा 360 होता है, पूरा चक्कर घूम गए तो कितना है 360 है। इसको चार हिस्सों में बांट दिया। यहां से शुरू करें, ये 0 डिग्री, 0 डिग्री, यहां पर आ गए ये 90 डिग्री, ये तो आप समझते ही हैं, तो ये 90 डिग्री वाली लाइन हो गई। यहां पर पहुंच गए 180 डिग्री, क्योंकि हम कैसे मेजर कर रहे हैं मैंने बताया था, हम एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं। ये 90 यहाँ पर पहुंच गए, फिर यहाँ से यहाँ पर कितना हो गया 180 हो गया, फिर और आगे मैं बढ़ा यहाँ पर तो ये 270 हो गया, और मैं वापस यहाँ पर पहुंच गया तो ये कितना है यहाँ पर 360 हो गया, है ना। पूरा चक्कर लगा लिए तो बेटा 360 360, ये भी डिविलियर है ना, 360 डिग्री प्लेयर, आगे पीछे सब जगह मारता है, इसलिए 360 बोलते हैं। तो ये 360 है मेरा बच्चा, बोलो बोलो बोलो, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये 360 हो गया, सही है सर, सही है। अब ये चार हिस्से हो गए, इसको बोलेंगे हम फर्स्ट क्वाड्रेंट। क्या बोलेंगे? First quadrant. ये मेरा हो गया सेकंड क्वाड्रेंट, क्या हो गया सेकंड क्वाड्रेंट। ये हमारा हो गया थर्ड क्वाड्रेंट, बहुत सही बहुत सही। ये मेरा हो गया फोर्थ क्वाड्रेंट, क्या हो गया फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। अच्छा मेरे बच्चों, अब कोई ऐसा मत करना कि सर मैं इसको फर्स्ट बोल दूं, इसको सेकंड, इसको थर्ड, नहीं नहीं नहीं, ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही चलेगा और यहीं से स्टार्ट होगा, इसको फर्स्ट बोला जाएगा और consequently second, third and fourth, है ना, एंटी क्लॉकवाइज में, एंटी क्लॉकवाइज में, ठीक है मेरे बच्चा, ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा, ठीक है। तो ये क्वाड्रेंट आपके बन जाएंगे। अब ये कह रहा है कि सबसे पहले आपको क्वाड्रेंट आइडेंटिफाई कर लेना है, ठीक है साहब, कर लेंगे। जैसे मान लो आपको दे दिया साइन 120 डिग्री, अब जल्दी से मुझे बताओ 120 डिग्री कौन से क्वाड्रेंट में है, कौन से क्वाड्रेंट में है? 90 से बड़ा है, 180 से छोटा है, सेकंड में है। अगर कोई बोले 150 डिग्री, ये भी सेकंड क्वाड्रेंट में है ना। देखो जल्दी जल्दी, 120 डिग्री सेकंड क्वाड्रेंट, 150 डिग्री ये भी आ गया साहब आपका सेकंड क्वाड्रेंट, ठीक है। अगर कोई बोले यहाँ पर 240 डिग्री, ये कौन सा आ गया? आप देखो 180 से ज्यादा लेकिन 270 से कम हो गया, तो ये थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट। अगर कोई बोल दे आपसे 320, तो ये कौन सा है? फोर्थ में चले गए, 360 से कम है थोड़ा, 270 से ज्यादा है, फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट। बताओ बताओ, very good very good very good, सही बता रहे हैं, वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा मैं आपसे अब एक चीज पूछता हूं, मैं आपसे पूछता हूं मेरे बच्चों, बताओ -30 डिग्री ये कौन से क्वाड्रेंट में है? -30 डिग्री ये कौन से क्वाड्रेंट में है? इसका जवाब दे देंगे मेरे बच्चे, जल्दी से बता देंगे। -30 degree in which quadrant? Fourth, फोर्थ, बताओ बताओ बताओ, -30, ग्रेट ग्रेट, फोर्थ में है। देखो मैंने कहा था ना कि ऐसे जाएंगे तो पॉजिटिव काउंट करेंगे एंगल्स को, पॉजिटिव काउंट करेंगे, और अगर हम ऐसे जाएंगे तो नेगेटिव काउंट करेंगे। बहुत सही बहुत सही बहुत सही, ऐसे जाएंगे तो नेगेटिव काउंट करेंगे, बहुत सही। तो 30, अगर मैं नीचे से जाऊंगा तो 30 मुझे यहीं मिल जाएगा। और अगर मैं आपसे पूछूं बताओ -150 कौन से क्वाड्रेंट में है, तो देखो यहां से यहां तक गया, अभी नेगेटिव के लिए क्या हो गया, ये हो गया आपका -90, यहां पर आ जाएगा -180, यहां आ जाएगा -270 अगर ऐसे जाऊंगा तो। ये देखो यहाँ माइनस आपका 120 यहाँ पर पड़ेगा, यानी कि third quadrant, third quadrant, third quadrant, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ये पिक्चर सारी क्लियर हो गई है, ग्रेट ग्रेट ग्रेट, बहुत सही बहुत सही। तो भैया ये क्वाड्रेंट वाला हिसाब किताब तो अपने को चमक गया, बहुत सही। चलो ये तो पहला स्टेप हो गया, यानी कि भैया कह रहे हैं कि सबसे पहले तो आपने क्वाड्रेंट आइडेंटिफाई कर लेना है, बहुत सही। अब देखो यार सेकंड स्टेप तो बड़ा खतरनाक सा लिखा हुआ है भैया ने, लेकिन हमने घबराना नहीं है, सर सिंपल करके बता देंगे, सर सिंपल करके बता देंगे, ठीक है। चलो फोकस करो, यहां पर क्या है, if angle of n pi plus minus theta, if angle is equal to n pi plus minus theta, where n is an integer, the trigonometric function of n pi plus minus theta is equal to same trigonometric function of theta, sign will be decided by cast rule. क्या क्या कह दिया सर, ये तो बहुत सारी बात कह दी, हमको कुछ समझ नहीं आया। कोई दिक्कत नहीं है, इसको कैंसिल कर दो, भूल जाओ, भूल जाओ जो कहा है। अब मैं कह रहा हूँ वो सुनो, जो सर कह रहे हैं वो सुनो आप तो, है ना, जो लिखा हुआ है उसको जाने दो, सर जो बोल रहे हैं उनकी बात सुनो आप, ठीक है। सबसे पहले आपने एंगल का क्वाड्रेंट पता कर लिया, ठीक है साहब। अब यहाँ पर एक रूल है कास्ट रूल, है ना। चलो कास्ट है यार, कास्ट अच्छा नहीं है, मैं आपको एक और इससे सिंपल रूल बताता हूँ। सिंपल क्या मतलब याद रखने का तरीका है। हाँ बेटा लॉग और एंटी लॉग भी करवा दूंगा, चिंता मत करो आप, है ना। अभी मैं क्या कह रहा हूँ, अभी बेसिक मैथमेटिक्स का सीरीज चल रहा है, दबा के पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, 4-5 लेक्चर लग जाएंगे, कोई तकलीफ नहीं है। वैसे तो मोस्ट प्रोबेबली 3 से 4 में हो जाएगा, लेकिन यार फीलिंग के साथ पढ़ो यार। तुम लोगों को मुझे लगता है कि बढ़िया से पढ़ने की आदत नहीं है, है ना। मेरी आदत है कि मैं बढ़िया से पढ़ाता हूँ, बढ़िया से मतलब कि अंदर घुसा घुसा के सब कुछ भेजे में फिट हो जाए, ऐसा पढ़ाते हैं अपन, ठीक है। तो वो पढ़ने की जरूरत है और अभी हमारे पास समय है। अगर समय नहीं होता तो मैं फ्रीक्वेंटली आपको जल्दी जल्दी से करवाता, है ना, जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो बताता। लेकिन मैं ये मान के चल रहा हूँ बच्चे कि यहाँ जो बच्चा आ रहा है उसको कुछ भी नहीं आता, तो मैं सब चीजें बताऊंगा जो जो जरूरी है नीट एग्जाम के लिए, ठीक है मेरा बच्चा। तो इसीलिए मैंने कहा ना कि कंटेंट पर फुल फोकस है यहाँ पर, तो जिसको पढ़ना है वो यहाँ जरूर आए, उसको मजा आएगा, और जिसको नहीं पढ़ना होगा ना उसको शायद मजा नहीं आएगा, क्योंकि कोई एंटरटेनमेंट वाला आइटम यहाँ नहीं मिलेगा, कोई तमाशा नहीं होगा यहाँ पर, कोई खेल नहीं होगा यहाँ पर, पढ़ाई होगी और बढ़िया से होगी, सिंसियरली होगी, ठीक है बच्चे। एंटी लॉग भी करवा देंगे और आपको लॉग भी करवा देंगे प्रशांत जी, चिंता मत करो आप, टेंशन ही मत लो। चलो यहाँ देखो, अब मैं बता रहा हूं, यहाँ पर आप ऐसे ध्यान रखो, sine cos tan all, sorry उल्टा लिख दिया मैंने, ऐसे ये है ऑल साइन टेन कॉस, ऐसे ध्यान रखेंगे। क्या? ऑल साइन टेन कॉस, ये रूल हो गया आपका। कास्ट की जगह ऑल साइन टेन कॉस। इसका क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है? दो तीन बार मन में रिपीट करो, all sine tan cos, all sine tan cos, all sine tan cos. इसका मतलब क्या है अभी समझाते हैं सर। ऑल का मतलब यह है कि बच्चे जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं, कितने हैं? 6 के 6 हैं, तो साइन है, कॉस है, टेन है और इनके काउंटर पार्ट्स हैं ना। साइन का कॉसेक है ना, कॉस का सेक है, टेन का कॉट है। तो ये 6 के 6, 6 के 6, 6 के 6 इस क्वाड्रेंट में क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं साहब, पॉजिटिव होते हैं। सेकंड वाले में कौन पॉजिटिव होता है? साइन और इसका भाई, इसका भाई कौन है? कॉसेक है। सिर्फ ये दोनों पॉजिटिव होते हैं, only these two are positive. इसमें कौन कौन पॉजिटिव होते हैं? थर्ड वाले में टेन और इसका भाई कॉट, ये पॉजिटिव है सिर्फ, ओनली these two. और यहाँ पर कॉस और इसका भाई सेक, ये दोनों पॉजिटिव है सिर्फ, समझ रहे हो? इसी को कास्ट बोला है इसने ना। यहाँ पर कॉस का सी ले लिया, ऑल का ए ले लिया, साइन का एस ले लिया और टेन का टी ले लिया, तो उसको कास्ट बोल दिया। आप कास्ट से याद रख लो, मैं यहाँ पर ऑल साइन टेन कॉस से याद रख ले रहा हूँ। जैसे तुमको चमकता है ना वैसे याद रख, लेकिन ये पता होना चाहिए कि कहाँ पर कौन पॉजिटिव है। सर ये तो आपने बता दिया, इसका मतलब क्या हुआ? देखो मैं समझाता हूँ बच्चों, चिंता मत करो, चिंता मत करो, सर समझाएंगे। अगर मैंने बोला साइन 120, साइन 120, तो सबसे पहला काम क्या, 120 का क्वाड्रेंट देखेंगे। 120 का, हाँ, all school to college great, हाँ ऐसे भी याद रख सकते हो, ये भी चलता है, all school to college great, है ना। ऑल ये हो गया स्कूल साइन के लिए हो गया, टू टी टेन के लिए हो गया, कॉलेज ये हो गया। बहुत सही, बहुत सही अंसारी जी, बिल्कुल सही बताया, great great input, great input बच्चे, बहुत सही। अब साइन 120 को पकड़ो, 120 कौन से क्वाड्रेंट में आएगा साहब? 120 आएगा आपका फर्स्ट और सेकंड में। सेकंड में क्या है? साइन पॉजिटिव है, हाँ जी पॉजिटिव है, तो इसका वैल्यू पॉजिटिव आएगा। अगर मैं बोल देता हूँ कॉस 150, तो 150 कौन से क्वाड्रेंट में है? यहाँ पर सेकंड में। सेकंड में साइन और कॉस पॉजिटिव है, बाकी सब नेगेटिव, तो ये आएगा नेगेटिव। अगर आपसे बोल दिया जाए 10 10 10 10 320, तो 10 320 ये कहाँ आ जाएगा साहब? ये फोर्थ में आ जाएगा, और फोर्थ में सिर्फ कॉस और सेक पॉजिटिव है, तो ये 10 नेगेटिव हो जाएगा। ये चीज समझ में आई? तो पहले रूल में यहाँ पर पहले स्टेप में यही बोला था, identify the quadrant, second sine will be decided by cast rule या all sine tan cos rule या फिर all school to college rule, जैसा भी आपको कहना है। तो साइन डिसाइड हो गया, ठीक है भैया, ठीक है, साइन डिसाइड हो गया।
उसके बाद क्या, साइन तो हमने डिसाइड कर लिया, उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद देखो बेटा, उसके बाद ये कह रहा है यहाँ पर, ये कह रहा है कि अगर आपका जो एंगल है वो n pi plus minus theta है, n pi plus minus theta है, यानी कि integer multiple of pi, n is 1 2 3 4 5 6 कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर अगर मैं लिखता हूँ देखो साइन 120, या ऐसा समझो थीटा is equal to है 120, यानी कि 120 को क्या लिखा जा सकता है, 120 को मैं क्या लिख सकता हूँ 180 माइनस माइनस 60। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? ये लिख सकता हूँ 120 को 180 माइनस 60, और 180 का मतलब क्या है पाई, भाई पाई is equal to क्या है 180, यानी कि ये क्या हो गया पाई प्लस माइनस थीटा, तो यहाँ थीटा क्या हो गया 60, ये हो गया ना 1 इंटू पाई माइनस थीटा, तो थीटा यहाँ पर क्या है 60 है। देखो इसी फॉर्म में आ गया n pi plus minus theta, ठीक है। इसी तरह से अगर थीटा यहाँ पर एंगल जो है हमारा, एंगल जो है यहाँ पर हमारा, ये एंगल 120 था साहब। इसी तरह से अगर मेरा एंगल जो है बेटा, ये मैंने ले लिया कितना, ये मैंने ले लिया मान लीजिए ये मैंने ले लिया 210, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ बेटा, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर 180 प्लस 30। तो ये देखो 180 क्या है पाई है, तो पाई का इंटीजर मल्टीपल है प्लस थीटा, तो ये थीटा यहाँ पर 30 हो गया। बताओ ये चीज चमकती है, ये चीज चमकती है मेरा बच्चा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो ये कह रहा है कि भैया आपने पहले तो क्वाड्रेंट देख लिया, फिर ये देख लें कि पॉजिटिव है या नेगेटिव, और अगर इस फॉर्म में लिखा हुआ है 180 plus minus something, 180 plus minus something, 180 plus minus something या 360 प्लस माइनस समथिंग, यानी कि 180 के इंटीजर मल्टीपल के फॉर्म में है और प्लस माइनस में कोई एंगल है where theta is less than 90, है ना, जहां थीटा क्या होना चाहिए 0 से 90 के बीच में होना चाहिए ना, क्योंकि उन्हीं की तो वैल्यू हमें निकालनी आती है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपका लिखा हुआ है साइन 120, तो साइन 120 को मैं लिखूंगा साइन 180 माइनस 60। तो इसने क्या कहा है कि जब इस फॉर्म में हो तो क्या करना है, आपने सबसे पहले साइन देखना है। तो 120 सेकंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है तो पॉजिटिव वैल्यू आएगा, और बाद में क्या करना है, same trigonometric function of theta, same trigonometric function of theta, यानी कि यहाँ साइन था बेटा तो साइन का साइन ही रहेगा, और थीटा कितना हो गया 60, तो ये साइन 60, और साइन 60 तो हमें पता है अंडर रूट 3/2 होता है। तो ये देखो 120 साइन 120 का वैल्यू आ गया, साइन 120 का वैल्यू आ गया कि नहीं आ गया, बताओ बताओ बताओ, चमका ये चीज? अरे ये चीज चमकी कि नहीं चमकी? चलो अभी मैं इसके और एग्जांपल दूंगा तो और बढ़िया से क्लिक होगा, और बढ़िया से क्लिक होगा। यहाँ पर आपने I hope ये चीज समझ ली होगी कि पहले क्वाड्रेंट देखा, क्वाड्रेंट से हमने फिर साइन देखा कि भैया पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, कास्ट रूल से या साइन कॉस टेन रूल से, all sine tan cos rule से, और उसके बाद हमने देखा कि भैया वो जो एंगल दिया हुआ है उसको क्या हम 180 प्लस माइनस समथिंग लिख सकते हैं। अगर लिख सकते हैं तो साइन का साइन ही रहेगा, साइन का साइन ही रहेगा और वो थीटा आ जाएगा। तो वो थीटा 90 डिग्री से कम होगा जिसकी वैल्यू हमें पता होगी, हमारा काम खत्म हो जाएगा। अब देखो दूसरा रूल क्या है, दूसरा रूल यहाँ पर है कि अगर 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 जो एंगल है आपका वो n pi plus minus theta ना होकर के 2n plus 1 pi by 2, यानी कि ऑड मल्टीपल है ना, इसको हम क्या कहेंगे, odd multiple of pi by 2। और पाई बाई 2 बोले तो पाई बाई 2 यानी क्या होता है, 90 degree. Odd multiple of pi by 2 होना चाहिए। Great great great, odd multiple of pi by 2 होना चाहिए मेरा बच्चा, odd multiple of pi by 2, यानी कि देखो अब इसको समझना, इसको ध्यान से देखेंगे बच्चों सभी, इसको ध्यान से देखेंगे मेरे बच्चों, शांति से देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। अगर मेरा एंगल ऐसा है, एंगल जो है, एंगल मेरा लिखा हुआ है यहाँ पर 120 डिग्री, तो इसको मैं ऐसा भी तो लिख सकता हूँ 90 प्लस 30, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते बच्चे? यस सर लिख सकते हैं, सही बोल रहे हो। और 90 का मतलब क्या है, पाई बाई 2, और ऑड मल्टीपल है, यानी कि n का वैल्यू यहाँ पर जो है, n का वैल्यू आप 0 रखो तो क्या हो जाएगा 1, अगर 1 रखोगे तो क्या हो जाएगा 3, है ना, 2 रखोगे तो क्या हो जाएगा 5, यानी कि यहाँ पर क्या आना चाहिए मेरे पास, या तो पाई बाई 2 आए, है ना, pi by 2 plus minus theta, या 3 pi by 2 plus minus theta, या 5 pi by 2 plus minus theta and so on. ऐसा आना चाहिए बच्चे, ऐसा आना चाहिए, ठीक है। तो ये 90 प्लस थीटा, 90 प्लस 30, यानी कि पाई बाई 2 प्लस थीटा हो गया। समझ में आ गई बात? अब ये कह रहा है कि अगर ऐसा होगा ना, 180 प्लस माइनस थीटा ना होकर के 90 प्लस माइनस थीटा, या फिर 90 का अगर हम 90 का यहाँ पर 3 टाइम करें तो कितना हो जाएगा 27, 27, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इस तरह का होगा बच्चे, इस तरह का होगा, तो क्या करना है अपने को, कॉम्प्लीमेंट्री ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन लेना है। क्या कर देना है, कॉम्प्लीमेंट्री ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। कॉम्प्लीमेंट्री क्या होते हैं, साइन का क्या होता है कॉम्प्लीमेंट्री, कॉसेक, सॉरी साइन का कॉस, साइन का कॉस लेना है, ठीक है, साइन का कॉस लेना है और कॉस का साइन हो जाएगा, साइन का कॉस, कॉस का साइन, ये कॉम्प्लीमेंट्री है, ठीक है। एक तो वहां पर हमारे पास रेसिप्रोकल थे, रेसिप्रोकल अलग है, कॉम्प्लीमेंट्री अलग है बच्चे, है ना। जैसे साइन का रेसिप्रोकल करेंगे तो कॉसेक हो जाएगा, ठीक है, कॉस का रेसिप्रोकल करेंगे तो सेक हो जाएगा, लेकिन कॉम्प्लीमेंट्री साइन का कॉस है। ऐसे ही टेन का कॉट है, टेन का कॉट और कॉट का टेन हो जाएगा। देखो सर क्या कह रहे हैं, समझने की कोशिश करते हैं बच्चों, आ जाओ, शाबाश। अगर यहाँ पर लिखा हुआ है साइन 120 डिग्री, तो इसको मैं क्या लिख रहा हूं, साइन 90 प्लस 30 डिग्री। अब सबसे पहले मेरा काम क्या है, मेरा काम है एंगल देखना। एंगल कौन से क्वाड्रेंट में है, 120 है सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड में ऑल साइन, यानी कि साइन क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं बच्चे, है ना। देखो यहाँ पर सेकंड में क्या है, साइन पॉजिटिव होगा, तो यानी कि पॉजिटिव तो आएगा। अब यहाँ पर क्या है बेटा, 90 प्लस माइनस थीटा है, तो इसको साइन का कॉम्प्लीमेंट्री यानी कि कॉस 30 हो जाएगा, और कॉस 30 कितना था, √3/2। अब देखो आप साइन 20 का वैल्यू यहाँ पर भी सेम आया, यहाँ पर भी सेम आया, बस निकालने का तरीका अलग अलग है, अपना अपना तरीका है निकालने का, कि आप उसको इंटीजर मल्टीपल ऑफ पाई की फॉर्म में लिख रहे हो या odd multiple of pi by 2 की फॉर्म में लिख रहे हो। बताओ यहाँ तक क्लिक हुआ, यहां तक क्लिक हुआ बच्चों? किसी को अगर प्रॉब्लम है तो मैं फिर से बता दूंगा, बताओ। अभी इसके कुछ एग्जाम्पल भी करा दूंगा तो बढ़िया से फील आ जाएगा, बढ़िया से फील आ जाएगा। बताओ बताओ बताओ, यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई तकलीफ, कोई परेशानी किसी भी बालक को हो तो बता दें। ग्रेट, चलें आगे बढ़ते हैं। देखो कुछ एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर, है ना। साइन 120 तो सर ने बता दिया, कॉस इसको पकड़ते हैं सेकंड वाले को, कॉस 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 210। अरे भैया कहाँ जा रहे हैं, ये हो गया कॉस 210। अब देखना बच्चों यहाँ पर क्या है, 210 है। बहुत अच्छा है बेटा, 10th में आपने पढ़ लिए थे तो बहुत अच्छी बात है, आपको तो फिर दिक्कत नहीं आएगी। बहुत सही है, बहुत सही है। कुछ बच्चों को जिन्होंने नहीं पढ़ा है तो वो सीख सकते हैं यहाँ से, ठीक है बच्चों। और जिन्होंने पढ़ लिया है तो बहुत बेनिफिशियल है उनके लिए, तो वो और प्रैक्टिस करें, ठीक है। चलो 210 है बेटा। अब इस 210 को मैं दो तरीके से लिख सकता हूँ, है ना, दो तरीके से लिख सकता हूँ। कैसे लिख सकता हूँ, देखो 210 को लिख सकते हैं 180 प्लस 30, या फिर इसको लिख सकते हैं 270 माइनस 60, ये हो गया। अच्छा, अब मैंने इसको ये वाला ले लिया ना, दोनों तरीके से दिखाता हूँ। इसको लिख दिया cos 180 plus 30 और इधर लिख दिया cos 270 minus 60, ठीक है बेटा। अब देखो ये क्या है, 210 है। 210 कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, देखो बेटा यहाँ पर देखो 210 आएगा आपका थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है, थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है, थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा 210। अच्छा, थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है, ऑल साइन 10, यानी कि 10 और उसका रेसिप्रोकल कॉट, ये पॉजिटिव होता है, यानी कि ये तो पॉजिटिव नहीं होगा, यानी कि इसका वैल्यू नेगेटिव होगा, ये हमें पता चल गया है ना। पहला क्या करते हैं अपन, हम पहले देखते हैं क्वाड्रेंट, फिर देखते हैं कितना एंगल है, यानी कि उसका पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, है ना। तो यहाँ देखा नेगेटिव होगा। अब ये है 180 प्लस 30, तो 180 प्लस माइनस थीटा होता है तो सेम रहता है, तो ये होगा cos 30, क्या हो जाएगा cos 30, ठीक है, ये क्या हो गया cos 30, और cos 30 होता है मेरा बच्चा √3/2, तो ये इसका वैल्यू आ गया। इधर से देखें cos 270 minus 60, अब ये क्या है 90 इंटू 3, यानी कि 3 into pi by 2, 3 into pi by 2, यानी कि odd multiple of pi by 2 है, और नेगेटिव तो ये होगा ही क्योंकि ये कौन से क्वाड्रेंट में था, थर्ड में था साहब, तो ये नेगेटिव तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन ये odd multiple of pi by 2 है तो cos का क्या बन जाएगा, साइन बन जाएगा, तो ये साइन 60 हो जाएगा। देखो यहाँ जो प्लस माइनस में जो होता है ना उसके साइन से मतलब नहीं होता, हम पॉजिटिव वैल्यू आएगी या नेगेटिव आएगी ये कैसे पता करते हैं बच्चे, हम पता करते हैं क्वाड्रेंट की हेल्प से। और साइन 60 कितना होता है, √3/2, तो ये देखो ऐसे हो गया, तो सेम वैल्यू आया कि नहीं आया, दोनों तरीके से सेम वैल्यू आया, वैल्यू सेम ही आएगा, वैल्यू सेम ही आएगा, it's up to you कि आप कैसे इसको देख रहे हो। समझ में आ गई बात। ऐसे ही 10 को भी आप दोनों तरीके से लिख सकते हो, 10 को भी दोनों तरीके से लिख सकते हो। cos 135, तो 135 को क्या लिख सकते हैं बेटा, 135 को हम यहाँ पर लिख सकते हैं 90 प्लस 45, और 90 प्लस 45 लिखे हैं तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, कॉस का साइन हो जाएगा, क्योंकि 90 प्लस माइनस थीटा है, ठीक है। और इसको यहाँ पर क्या लिख सकते हो आप, 180 माइनस 45 भी लिख सकते हो। अगर ऐसे लिखोगे तो क्या रहेगा, कॉस का कॉस ही रहेगा, ठीक है बच्चों। तो ये कुछ वैल्यूज हैं, ये दो तीन एग्जाम्पल हैं, मैं छोड़ रहा हूँ, ये आप लोग सॉल्व कर लें, ये आप लोग सॉल्व कर लेंगे और प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। वैल्यू मैच कर लेना। बताओ समझ में आई बात, क्लियर है? एब्सोल्युटली क्लियर, ग्रेट बेटा ग्रेट, बहुत सही बहुत सही बहुत सही, ठीक है। चलो यहां तक क्लियर है। चलो अब देखो कुछ फॉर्मूलाज यहां पर मैं आपको बता रहा हूँ, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज इनको कह सकते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलाज ये कह सकते हैं हम इनको। यहाँ पर देखो बहुत सारी आइडेंटिटीज होती हैं ट्रिग्नोमेट्रिक और बहुत सारे रिलेशन होते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक के, लेकिन बच्चे अपने को सारे याद नहीं करने हैं और ना हम रख सकते हैं। हम कुछ उन फॉर्मूलाज की या रिलेशंस की या ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज की बात कर रहे हैं बच्चे, जो कि बहुत फ्रीक्वेंटली यूज होती है, बहुत ज्यादा यूज होते हैं, ठीक है ना, बहुत ज्यादा जो यूज होते हैं हमारे फिजिक्स में बहुत ज्यादा काम आते हैं और मतलब थोक के भाव में यूज होते हैं, मतलब कभी भी आ जाते हैं मुंह उठाकर। तो ये हमें याद होने ही चाहिए, बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल बेसिक है। और याद करने का तरीका क्या होता है कि आप इनको बार बार लिख लें, और लिखे नहीं तो आप जो है कहीं ना कहीं इनको एक शीट बना करके पेपर में, डायरी में कहीं रखें, ताकि जब भी आप क्वेश्चन कर रहे हैं तुरंत ये दिखे, उसका यूज करें। और आप 10, 20, 25, 50 क्वेश्चन में यूज कर लेंगे ना तो अपने आप याद हो जाएगा यार, है ना। कैसे याद नहीं होगा? याद करने का मतलब ऐसे ऐसे करके यूं रटना नहीं होता। कुछ बच्चे मैंने देखे हैं कि भाई वो किताब लेकर और रटते रहते हैं, है ना। रटना नहीं होता याद करने का मतलब। रिटेंशन का मतलब ये होता है कि आप उसको रिटेन कर पाए, और रिटेन कब कर पाएंगे? जब हम बहुत बार यूज करेंगे उसको, बहुत बार यूज करेंगे। जैसे हमें नाम कैसे याद होते हैं, नाम मुझे कैसे याद होंगे या आपको नाम कैसे याद होते हैं? जैसे मुझे किसी का भी नाम याद है तो कैसे याद रहेगा? अगर मैं बार बार यूज कर रहा हूँ, बार बार मिल रहा हूँ, तो कोई भी चीज फॉर्मूलाज है बार बार यूज करेंगे, याद हो जाएगा, एज सिंपल एज that, ठीक है। चलो अब देखो यार, cos square theta plus sin square theta, इनके डेरिवेशन पे नहीं जा रहे हैं, वो हमारा काम नहीं है, मैथ्स वाले बच्चे कर लेंगे, अपने को डेरिवेशन से लेना देना नहीं, हमें रिजल्ट याद रखना है। तो cos square theta plus sin square theta is 1, 1 plus tan square theta is equal to sec square theta, है ना। याद रखना भी आसान है, देखो tan और sec है ना, tan और sec यहाँ पर, ठीक है। यहाँ cot आ गया तो इधर cosec आ गया, ये ध्यान रखना है ना, कौन किसके साथ आ रहा है ये ध्यान रखना जरूरी है, ठीक है। चलो cos square theta plus sin square theta 1, 1 plus tan square theta is equal to sec square theta, 1 plus cot square theta is equal to cosec square theta। बार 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 रिपीट करो, लिखो, यूज करो, याद हो जाएगा। Cos a plus b, ये क्या हो गया, cos a cos b minus sin a sin b, है ना। Sin a plus b, sin a cos b plus cos a sin b, tan a plus b, tan a plus tan b upon 1 minus tan a tan b। ये याद रखने हैं बेटा, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। बहुत सारे आइडेंटिटीज हैं, बहुत सारे हैं ट्रिग्नोमेट्रिक में, लेकिन हमको ये तो कुछ तो याद रखने ही पड़ेंगे। ये तो बहुत बेसिक है बच्चे, ये कम से कम लेकर के आए हैं अपन, ठीक है। चलो इसके अलावा ये कुछ और है, है ना, कुछ और है ये फॉर्मूलाज। असल में ये क्या है, तीन ही फॉर्मूला है यार एक तरह से देखा जाए तो। ये बहुत दबा के यूज होता है। Sine 2 theta is equal to 2 sine theta into cos theta, है ना, sine 2 theta is equal to 2 sine theta into cos theta. देखो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, साइन 90 अगर मैंने लिखा, इसको मैंने लिख दिया 2 साइन 45 cos 45। अब साइन 90 होता है 1 बेटा, साइन 45 है 1/√2, cos 45 भी 1/√2, तो √2 √2 2, 2 से 2 कैंसिल, क्या आ गया 1 आ गया, हो गया क्रॉस चेक। ऐसे ही फीलिंग लेने के लिए बता दिया मैंने, ठीक है बेटा जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हाँ प्रोजेक्टाइल में इस्तेमाल होता है, बिल्कुल सही है। रेंज जब हम निकालते हैं तो वहां काम आ जाता है, बहुत जगह काम आता है बेटा ना, तो ये ध्यान रखना है अपने को, ये ध्यान रखना है। ग्रेट, बहुत सही। अच्छा एक ये वाला होता है 1 plus cos 2 theta is equal to 2 cos square theta. इसी को इसने क्या लिख दिया, कॉस स्क्वायर थीटा, ये 2 इधर ले गया, 1 plus cos 2 theta is equal to 2 cos square theta. अच्छा मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, 1 plus cos theta is equal to 2 cos square theta by 2। यानी कि रिलेशन कैसा है बच्चे, रिलेशन कैसा है ये पकड़ो। यहाँ पर जितना एंगल है यहाँ उसका हाफ होगा, है ना। यहाँ 2 थीटा था तो उसका हाफ थीटा हो गया, यहाँ थीटा लोगे तो थीटा बाई 2 हो जाएगा, यहाँ थीटा बाई 2 ले लोगे तो थीटा बाई 4 हो जाएगा, मतलब हाफ हो जाएगा। क्लियर है? Great great great. अब जैसे 1 प्लस cos 2 theta होता है, इसी तरह से यहाँ पर होता है 1 माइनस cos 2 theta. तो अगर प्लस cos 2 theta है तो 2 cos square theta है, और 1 माइनस cos 2 theta है तो 2 साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, 2 साइन स्क्वायर थीटा। ये देखो है ना, इसको इधर ले जाओ, ये वाला बन गया, ये वाला बन गया, ग्रेट। इसी तरह से cos 2 theta जो है, जैसे यहाँ sin 2 theta था वैसे cos 2 theta याद रखना है, cos square theta minus sine square theta, cos square theta minus sine square theta. ये इतना ज्यादा यूजफुल नहीं है, अगर ये याद भी नहीं रहता है तो भी चल जाएगा, तो भी चल जाएगा ना, बाकी याद रखो। लेकिन ये, ये और ये दोनों तो सेम ही हो गए है ना, बस साइन का चेंज है। 1 माइनस cos 2 theta में 2 साइन स्क्वायर थीटा आ गया, और 1 प्लस cos 2 theta में cos square theta आ गया, ठीक है, ग्रेट। ये तो ये आपने रिपीट कर लेने हैं, बार बार लिखने हैं बच्चे, बार बार देखना है, और तब ये याद रह जाएंगे आप, ठीक है। चलो अब देखो बच्चों, अगला टॉपिक है डिफरेंशिएशन, है ना। लेकिन मैं क्या कहता हूं कि इस लेक्चर को हम यहीं फिनिश करते हैं। डिफरेंशिएशन हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, क्योंकि डिफरेंशिएशन है ना काफी इंपॉर्टेंट और वास्ट टॉपिक है, उसमें काफी सारी चीजें हैं जो आपको बताने के लिए हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो मैं बताऊंगा और बहुत डेप्थ में बताऊंगा। ऐसा डिफरेंशिएशन आपने नहीं पढ़ा होगा कभी भी, इस तरीके से मैं पढ़ाऊंगा और आपको मजा आ जाएगा। क्योंकि डिफरेंशिएशन बेटा ऐसा है जिसका ग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी है, जिसका मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी है, और जिसका जिसका प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी है, जो कि हमारे फिजिक्स में भयंकर यूज होता है, है ना, भयंकर यूज होता है भैया डिफरेंशिएशन। तो डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन का रियल मीनिंग क्या होता है और डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन करते कैसे हैं, ये दोनों अलग बातें हैं। करते कैसे हैं ये तो आपको सीख सकते हैं आप कहीं से भी ना, बुक में से पढ़ के, लेकिन उसका एप्लीकेशन किस तरह से होता है, उसके रियल मतलब क्या होते हैं, है ना, उसका प्रैक्टिकल मीनिंग क्या है, वो सब आपको बताया जाएगा। तो नेक्स्ट लेक्चर बेटा डिफरेंशिएशन का ही होगा, अपना फुल डिफरेंशिएशन कवर करेंगे। आज पहला लेक्चर था, आराम आराम से अपन चले, फुल डिटेल में अपन ने पढ़ा। मेरा मोटिव तो ये था कि आज डिफरेंशिएशन अपन करते, लेकिन एक पूरा सेपरेट लेक्चर लेंगे डिफरेंशिएशन का, ताकि जो बच्चे सिर्फ डिफरेंशिएशन पढ़ना चाहते हैं वो उसको आराम से देख सके। ठीक है बच्चा, तो कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पर यह है कि जो बच्चे यहाँ पर 12th के लेक्चर्स पढ़ना चाहते हैं, थर्मोडायनामिक्स जो पढ़ना चाहते हैं बच्चों, कल स्पेशल लाइव क्लासेस होंगी। स्पेशल लाइव क्या होता है सर? ये अनअकैडमी की ऐप पर फ्री लेक्चर्स होते हैं बच्चों। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ऐप पर जाना है और वहां पर जाकर के ऐप डाउनलोड कर लें, ये कोड लगा लें और फ्री ऑफ कॉस्ट आप ये सारे लेक्चर्स देख पाएंगे। तो कल पूरे दिन में 3 लेक्चर होंगे, 12 बजे, दोपहर 3 बजे और शाम को 6 बजे। तो ये तीनों पार्ट में थर्मोडायनामिक्स कंप्लीट हो जाएगा, मजा आ जाएगा, मतलब थर्मोडायनामिक्स खत्म। और इसमें आपको क्या कर लेना है, आप लोग जो मुझे फॉलो नहीं कर रहे हैं अनअकैडमी की ऐप पर, प्लीज फॉलो कर लें। कल यूट्यूब पर कोई लेक्चर नहीं होगा बच्चे, क्योंकि कल सारा दिन अपन स्पेशल लाइव फेस्टिवल में बिजी रहेंगे। तो स्पेशल लाइव फेस्टिवल में आप लोग आ जाइए, वहां पर जिसको भी थर्मोडायनेमिक पढ़ना है, जो बच्चे 11 में है वो तो शायद नहीं पढ़ना चाहेंगे, लेकिन जो पढ़ना चाहते हैं, जिन्होंने पहले की चीजें पढ़ी हुई है, थर्मल फिजिक्स पढ़ा हुआ है। बेटा केमिस्ट्री का तो I don't know कि होगा या नहीं होगा, मोस्ट प्रोबेबली कुछ प्लानिंग जरूर चल रही होगी, जरूर स्टार्ट हो जाएगा, no worry about that. Divya ji बड़े लेट हो गए आप, है ना, नेक्स्ट लेक्चर में जरूर आइएगा। तो बच्चों यूट्यूब पर अगला लेक्चर नहीं होगा कल, परसों होगा सीधा, परसों शाम को 6 बजे, यही रेगुलर टाइमिंग रहेंगे हमारे अचीवर बैच के, है ना। और इसमें हम क्या करेंगे, डिफरेंशिएशन बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। तो सभी बच्चे परसों जरूर आ जाइएगा। और उन सब बच्चों का बहुत बहुत शुक्रिया जो यहाँ पर लाइव हमारे साथ जुड़े, बहुत बहुत thank you उन बच्चों का। और नेक्स्ट लेक्चर में आप लोग सर जरूर आ जाएं, जरूर आ जाएं, सभी आ जाएं। और जो बच्चे ये लेक्चर्स देखना चाहते हैं, पिन कर दिए हैं चैट में, जाकर के वहां पर से आप ये लेक्चर्स के लिए एनरोल कर लें। और जो बच्चे अनअकैडमी की ऐप पर मुझे फॉलो नहीं कर रहे हैं, प्लीज फॉलो कर दीजिए, फॉलो करने का कोई पैसा नहीं है, ठीक है। Tomorrow there would be no classes on YouTube बच्चे, but there would be classes on Unacademy app, free special live classes, because special live class festival हो रहा है, थर्मोडायनेमिक पूरा कंप्लीट करेंगे, तो आपको अनअकैडमी की ऐप पर आना ही आना है कल सभी को, ठीक है, ओके। तो आज का लेक्चर यहीं तक रखते हैं यार, बहुत मजा आया आप सभी के साथ, है ना। परसों सब लोग जल्दी से आ जाएंगे 6 बजे एग्जैक्टली सही टाइम पर। और सारे बच्चे टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लोगे यार तो उससे क्या है, पता लग जाएगा कब कौन सी क्लासेस हो रही हैं, आपको लेक्चर्स की पीडीएफ भी मिल जाएंगी। तो बच्चों मिलते हैं अगले लेक्चर में, यानी कि परसों शाम 6 बजे अचीवर बैच में। और जो बच्चे sambhav सीरीज फॉलो कर रहे हैं उनका रेगुलर 2 बजे होगा, sambhav सीरीज परसों 2 बजे होगी। और ये जो थर्मोडायनेमिक है sambhav सीरीज के ही इंटीग्रेशन में है, ठीक है बच्चों। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया बच्चों। ओम जी, दिव्या जी, शिवानी, सादाफ अंसारी, ओम वर्मा, है ना, सभी का बहुत बहुत thank you बच्चों, बहुत बहुत सपोर्ट मिला आपका, बहुत बहुत प्यार मिला और ऐसे ही बनाए रखिएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में यार, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो, बड़े मस्ती से रहो, पढ़ाई करो शानदार तरीके से और आगे बढ़ते रहो। तब तक के लिए good bye, take care, see you and जय हिंद।